देखो, सबसे पहले ना दो तीन चीजें बताता हूँ मैं आपको, है ना, कि Human Psychology मुझे किसने सिखाया और आप उससे क्या सीख सकते हो। सबसे पहले जैसा कि जैसे कि आपको पता है कि मैंने मतलब मेरा कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं रहा है कि भाई मैं बहुत बड़े इंस्टीट्यूट में जाके सीखूं या बहुत सारे पैसे थे मैं बुक्स खरीदूं या कोर्स करूं, है ना। ये मैंने सब खुद ही सीखा है। और एक्चुअली क्या होता है, तुम तुम तुम्हारे रियल लाइफ का जो एक्सपीरियंस होता है उससे ही सब कुछ सीखते हो, ठीक है।
हम्म।
अब इसमें बहुत सारी चीजें ना इन्वॉल्व हो जाती है। क्लाइंट क्या चाहता है, आपको काम कैसे मिले, है ना, आपका डिजाइन कैसे इंप्रूव हो, आपका डिजाइनिंग टू द पॉइंट कैसे हिट करे, जो आप ऐड बनाते हो उसकी सेल्स कैसे जनरेट हो, या वीडियो बनाते हो तो वो इमोशन कैप्चर कैप्चर कैसे करे, ये सब ना हमेशा सेकेंडरी चीज होती है। फर्स्ट चीज क्या होता है कि आप ना इंसान के बारे में कितना समझते हो, कितना पढ़ते हो, और इसका कोई बुक्स नहीं आता है ना, नहीं इसका कोई बुक आता है, नहीं आप एक्सपीरियंस से भी नहीं सीख सकते, है ना। अब लोग एक्सपीरियंस, लोग बुढ़े हो बुढ़े हो जाओगे लेकिन एक परसेंट भी नहीं सीखोगे। और तेरह तेरह चौदह साल के, देखो ये फिर से हो गया शुरू, तेरह चौदह साल की एज में भी बढ़िया चीज तुम सीख लोगे, ठीक है।
हाँ।
तो ये टोटली डिपेंड करता है कि आप ना दुनिया को एक्चुअली देखते कैसे हो, ठीक है, कि आपका नजरिया चीजों को लेकर कैसा है। और ये चीजें ना बचपन से शुरू हो जाती है आपके अंदर ना। बहुत सारे लोग ना हम मेरे पास आते, बहुत सारे फोन कॉल आते हैं, मुझे लगता है यार किसी किसी के पापा फोन करेंगे, कोई खुद ही फोन करता है, कहता है सर मुझे ना ग्राफिक डिजाइनिंग सीखनी है। तो मैंने बोला आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपको सीखना चाहिए? तो मुझे ड्राइंग में बहुत इंटरेस्ट है। तो ये कोई रीजन नहीं हुआ कि आप आपको ड्राइंग में इंटरेस्ट है तो आपने ग्राफिक डिजाइनिंग सीख लिया, है ना। आप, आप ग्राफिक डिजाइनिंग बहुत बड़ी फील्ड है। फिर मैं उसको बताता हूँ कि ग्राफिक डिजाइनिंग में जो आप बोल रहे हो ना, वो तो हर दूसरा बंदे को ड्राइंग में इंटरेस्ट है, एक्टिंग में इंटरेस्ट है, है ना, फोटोग्राफी में इंटरेस्ट है। इसका मतलब ये नहीं कि वो सब वही बन जाएगा, है ना। ग्राफिक डिजाइनिंग टोटली होता है कि आप ह्यूमन के बारे में कितना उसको ब्रेन हैक, जो हैक जो मेरा जो कॉन्सेप्ट था जो मैंने स्टार्ट किया था भाई इंस्पायर्ड डिजाइन में कि माइंड हैक वाला, वो होता है ज़्यादातर, है ना। तो मैं छोटी छोटी चीजें बताता हूँ और उससे ना चीजें समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो एक बार पूरा मैं बताता हूँ कि मैंने कैसे सीखा, फिर मैं बताऊंगा कि डिजाइनिंग में हम उसको कैसे लेके जा सकते हैं। सबसे पहले होता है कि आपको डिकोड करना कि जो चीजें आपको नहीं दिखता है ना, इसका मतलब ये नहीं कि वो चीजें वहां पे नहीं है, वो चीजें वहां पे है। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या होता है कि आप लोग बहुत भटकते हो, बोलते हो क्लाइंट नहीं मिल रहा है, क्लाइंट नहीं मिल रहा है, क्लाइंट नहीं मिल रहा है, लेकिन मार्केट में ऐसा तो नहीं क्लाइंट नहीं है, क्लाइंट तो है। सेम चीजें मेरे साथ बचपन में होती है। मैं मुझे आपने अक्सर देखा होगा कि मैं ना फिशिंग करने में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड रहता हूँ। मुझे और भी कोई स्पोर्ट्स पसंद नहीं है या और भी कोई खेल पसंद नहीं है, मुझे ना फिशिंग करने में बहुत इंटरेस्ट आता है। और इतना तगड़ा इंटरेस्ट आता है कि मैं उसके चक्कर में पढ़ाई भी छोड़ चुका था बचपन में, एग्जाम देने भी नहीं जाता था। गाँव में बाढ़ आती थी तो मैं दिन भर मछली मारता रहता था वहाँ पे। तो वहाँ पे बहुत सारी चीजें सीखी, उससे जो सीखी ना वो सब चीजें यहाँ पे अप्लाई होता है। कैसे वो मैं धीरे धीरे बताऊंगा। सबसे पहले देखो, सबसे पहले क्या होता है कि पानी के अंदर कौन से फिश है आपको पता नहीं होता, ठीक है, है बस फिश, मतलब कौन सी है, बहुत सारे मिक्स होते हैं, लेकिन कौन से फिश क्या खाती है ये भी नहीं आपको पता कि कौन सी क्या खाती है।
तो जब मैं फिश पकाने के लिए जाता था मुझे भी नहीं पता था कि भाई कौन सी फिश क्या खाएगी। तो अलग अलग टाइप के फिश अलग अलग चीजें खाती है। कोई फिश शाकाहारी होते हैं तो आटा खाता है, कोई फिश अर्थवॉर्म खाती है, कोई फिश कोई कोई फिश फिश को ही खाती है, है ना, और कोई फिश अलग अलग छोटे छोटे इंसेक्ट खाती है। तो मुझे बिल्कुल नहीं बिल्कुल ही नहीं मालूम मालूम था। तो मैं अलग अलग चीजें ट्राई करता था। जैसे पहले मैंने आटा ट्राई किया तो आटा से ना दूसरी फिश आती थी, तो मुझे पता चल गया कि ये फिश ना आटा मतलब आटा ही खाती है। और अगर एक फिश अगर ये इस इस जाति के एक फिश अगर आटा खाई तो उस जाति के सारे फिश आटा ही खाएंगे। मतलब ये नहीं कि भाई उसी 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 ब्रीड के या उसी स्पीसीज के एक एक फिश ने आटा खाया दूसरा कुछ और खाएगा, ऐसा नहीं होता। अगर किसी फिश ने अगर अगर अर्थवॉर्म खाया तो उस फिश के जितने भी है ना उस कैटेगरी के सब वही खाएंगे, ये तो फिक्स है। ये उसका साइकोलॉजी है, वो उसका चीजें हैं, मतलब जो वही खाएगी। हम ये मुझे समझ में आ गया। सेम चीजें डिजाइनिंग के फील्ड में भी होता है। भाई मार्केट में बहुत सारे क्लाइंट है, है ना, लेकिन आपको आपको नहीं मिल रहा, इसका आपको नहीं मिल रहा, इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट में है ही नहीं। आप फिश पकड़ने के, जैसे मैं कभी कभी फिश पकड़ने जाता था, कभी कभी एक ही फिश नहीं आता था, लेकिन इसका मतलब नहीं कि फिश सारा तालाब में फिश ही खत्म हो गया है, लेकिन मुझे नहीं मिला। सेम सेम चीज यहाँ पे अप्लाई होती है कि मार्केट में तो क्लाइंट बहुत है, लेकिन किसको क्या चाहिए वही आपको नहीं पता, क्योंकि आप उसको समझते ही नहीं हो, है ना। किसी को कुछ और चाहिए उसको पिच कुछ और करते हो तो वो फिर वो नहीं खाएगा। जैसे फिश वाली बात मैंने बताया कि जो फिश अगर मान लो कि जिस फिश की जो फिश मुझे चाहिए वो अगर आटा खाती है और मैं उसे कुछ और दूंगा तो वो नहीं आएगी ना, वो वो अट्रैक्ट ही नहीं होगी, जाहिर सी बात है। तो वो मुझे समझना पड़ेगा कि ये फिश क्या ये फिश क्या खाती है। सेम क्लाइंट के में, में भी होता है, क्लाइंट के बहुत टाइप के टाइप होता है, या डिजाइनिंग में भी होता है, या आपके टारगेट ऑडियंस में भी होता है। जो टारगेट ऑडियंस को जिस टाइप का डिजाइन पसंद है, जिस टाइप का डिजाइन उसको उसके माइंड पे असर करता है, या जिस टाइप का डिजाइन वो कंज्यूम करता है और जिस पे वो ट्रस्ट करता है, अगर वो नहीं दोगे तो वो आपके आसपास भी वो नहीं भटकेंगे। फिर आपको लगेगा यार मेरा तो कुछ मतलब मतलब यही नहीं आ रहा, मतलब रिजल्ट ही नहीं आ रहा, चीजें नहीं आ रही। तो अभी मैं अनम्यूट कर रहा हूँ और इससे आपको कितना क्लियर हो रहा है पहले ये बताना।
जो जिस क्लाइंट को चाहिए अगर वो उसको देंगे तो ही वो क्लाइंट बन पाएगा। और ये
हाँ मैं नहीं, हमें पता करना पड़ेगा ना कि उसको लोगों को चाहिए क्या, जाहिर सी बात है ना।
हाँ।
अच्छा, अब यहाँ पे हम एक एक टॉपिक करके स्टार्ट करें। थोड़ा थोड़ा बिल्ड हो रहा होगा ना दिमाग में कि हाँ मतलब कि रियल चीजें से हम सीखते हैं, कोई बुक्स नहीं आता, कोई आर्टिकल नहीं आता, कोई इंस्टीट्यूट नहीं सिखाएगा, कोई कुछ नहीं सिखाएगा, आपको रियल चीजों से सीखना है, ठीक है। सबसे पहले हम जानते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे, कहाँ से ये प्रॉब्लम कितना बड़ा है और कैसी कैसी ये चीजें शुरू होती है। देखो, जब ना प्लेटफॉर्म नहीं था, मान लो कि यूट्यूब था, ठीक है, यूट्यूब से पहले कुछ भी नहीं था, बुक्स थे या इंस्टीट्यूट में आप चीजें सीखते थे। तब क्या था कि किसी किसी बड़े इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करने के लिए आपके पास में बहुत सारी डिग्रीज, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी आ, बहुत सारे आपके पास बैक में पावर चाहिए होता था पीछे से, कि तब जाके आप ना वो बनते थे, ये वहां पे टीचर बनते थे। फिर आप वो चीजें सिखाते थे जो चीज आपने सीखी है, जो चीज आपने पढ़ी है, ठीक है। तो एक ही टाइप का नॉलेज घूमता था कि जिसने तो उसी समय जो आपने सीखा, मान लो कि आपने सीखा कि भाई गोल्डन रेशियो होता है, कलर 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 थ्योरी होता है, ये चीजें उन लोगों की घुमाई गई चीजें हैं, है ना, कि, क्योंकि उस समय किसी टीचर में का पद पाना बहुत ज्यादा मुश्किल था, है ना भाई, वो चीजें बहुत ही आसान नहीं थी कि आपको लोग सुने, है ना, वो बहुत ही कम लोगों को सुनते थे। फिर उस पे, उसके ऊपर बहुत सारे लोग आर्टिकल लिखते थे, उसके ऊपर रिसर्च होता था और हम उनके साइकोलॉजी को मान लेते थे, जो उसने बोला हम उसको मान लेते थे कि हाँ भाई तो उसने बोला तो उसी को हम फॉलो करते थे। फिर थोड़ी थोड़ी दुनिया बदली और टेक्नोलॉजी ने सबको ग्रैब करना स्टार्ट किया, है ना। जिस जमाने में ये चीजें लिखी गई थी उस जमाने में ना तो आईफोन था, नहीं तुम्हारे पास इतने फेसबुक था, ना कुछ था। तो उस तो धीरे धीरे वो ना कहीं ना कहीं वो चीजें ना मतलब रिलेवेंट रह नहीं रही थी, है ना, कि पहले के कस्टमर कुछ और सोचते थे, आज के कस्टमर, आज के कस्टमर को चाहे उसको आपने ऐड दिखा के अट्रैक्ट भी कर लिया, लेकिन वो नीचे रिव्यू देख के आपका सामान नहीं लेंगे, है ना। चाहे आप, चाहे आपने मतलब चाहे आपने उसको रिव्यू बहुत अच्छा दिखा दिया और, और आपका प्रोडक्ट का डिजाइन सही है, तब भी वो नहीं लेंगे। तो ये सारी चीजें पहले पॉसिबल नहीं था। जिस बंदे ने, जिस बंदे ने ये चीजें लिखी है, है ना, चाहे वो गोल्डन रेशियो के बारे में हो, कलर थ्योरी के बारे में, उस समय ये सारी चीजें थी नहीं, है ना। उस समय में जो, जो इंसान थे उसका ब्रेन भी उतना डेवलप नहीं हुआ था, है ना, कि भाई वो किस तरीके से चीजें सोचता है, वो डेवलप नहीं हुआ था। उसके बाद आया दूसरा दौर, जिस, जिसमें क्या हुआ कि जो लोगों ने खुद से सीख के चीजें सिखाई, जैसे मैं हूँ, आप, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने खुद से सीखी, जो डिजाइन के बारे में जो पढ़ा या समझा, जो उसने एक्सपीरियंस किया, उसको देके सिखाना स्टार्ट किया। फिर वो फिर दौर आया यूट्यूब का। तो यूट्यूब में क्या था कि अगर, अगर मैंने कुछ सिखाया और आपको मेरी सिखाई गई बातें आपने ट्राई किया और आपको लगा कि हाँ यार इससे मेरा फायदा हो रहा, तो आप मुझे फॉलो करते थे या ज्वाइन करते थे, तब मेरा ग्रो होता, फिर और लोग मुझे जानते थे, सुनते थे और मेरी बातों को मानते थे। तो उस समय क्या हुआ कि फर्स्ट, फर्स्ट जनरेशन में क्या हुआ कि उस बंदे ने अपने हिसाब से डिजाइन को डिस्क्राइब किया, Human Psychology को डिस्क्राइब किया और आप तक पहुंचाया, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे लोगों ने Human Psychology पे, कलर पे, डिजाइन पे, टाइपोग्राफी पे, सब पे रिसर्च करके दिया, उस सबको सीखा। हम लोगों ने आपको सिखाना स्टार्ट किया, क्योंकि मैं इसलिए आप लोगों को सिखाना स्टार्ट किया, मेरे जैसे हजारों लोगों ने इसलिए आपको सिखाना स्टार्ट किया कि हमने क्या किया था, हमने पीछे ना वो चीजें समझी थी, हमने, हमारा एक्सपीरियंस था उस सब चीजों को लेके। हमने, हमने क्लाइंट से सौ मीटिंग में से दस मीटिंग हमारा गाली गलौज वाला भी हुआ था, दस मीटिंग बहुत अच्छा भी हुआ था, और दस मीटिंग और अस्सी मीटिंग बहुत बेकार भी हुआ था। तो हम उस समय सीखा कि हाँ ये, ये मीटिंग मेरी अच्छी गई है, इसीलिए इसका मतलब कि ये चीजें वर्क करता है। फिर मैंने आप, आप लोगों को बताना स्टार्ट किया, मैंने बताना किया, बताना स्टार्ट किया। जैसे एक चैनल है द फ्यूचर, उन लोगों ने आप लोगों को बताना स्टार्ट किया। ऐसे बहुत सारे चैनल है जो आप लोगों को वो चीजें बतानी स्टार्ट करी कि जो कि जो कि उन्होंने रियल लाइफ में सीखा था। लेकिन अब आ गया रियल का दौर। रियल का दौर में ना हर कोई एक्सपर्ट है, है ना। उसमें क्या होता है, आपने चैट जी चैट जीपीटी पे जाके बोलो कि मुझे ना एक, एक किसी ने लोगो लॉन्च किया है उसके बारे में मुझे ना लिख के दे दो, है ना। अब आप लोग उनकी बात, अब चीजें चीजें क्लटर्ड हो गई, उन लोगों ने सब चीजों को मिक्स कर दिया, है ना, जो पुराने नए नए पुराने सबको मिक्स करके अब आपके पास में रियल इन्फॉर्मेशन पहुंचने के बजाय आप उन लोगों के बात फॉलो करना स्टार्ट कर दिए जिन, जिन्होंने एक अच्छा एडिटर हायर किया हुआ है और जिन्होंने चैट जीपीटी से एक बहुत अच्छा स्क्रिप्ट लिखा हुआ है।
तो इसमें क्या हुआ कि जो ग्रो हो रहा था, है ना, अब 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 जो इस टाइप के लोग हैं, जो थर्ड जनरेशन वाले लोग हैं, बहुत है, बहुत ज्यादा है, तो रियल नॉलेज पहुंच ही नहीं पाएगा। हाँ, आपने आपने वो रील देख लिया, क्योंकि रील हर किसी के फीड में आ जाता है ना, आपने कोई चीज देखा आप तक पहुंच गया, आपने आपको जो सीखते हुए आ रहे थे रियल, आप खुद अपने पीछे टाइम में जाओ कि जब आप जब यूट्यूब था तब आपने कितना सीखा और जब रील का दौर आया तब आपने कितना सीखा, है ना। तो आपके पास डेटा आपको बता देगा कि आपने कितना क्या सीखा, ठीक है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आजकल के अभी का जो टाइम है उसमें ना नॉलेज ना क्लटर्ड हो गई है। कोई सही बता रहा है, कोई गलत बता रहा है, कोई अपने हिसाब से बता रहा है, कोई मतलब एआई के लिखा हुई लिखी हुई चीजें बता रहा है, एआई कहाँ से उठा रहा है तो पुराने आर्टिकल्स उठा रहा है। जो रियल लाइफ का जो वो चीज था ना वो खत्म हो गया है, क्योंकि भाई यार जिसकी एज अठारह उन्नीस साल है वो कैसे ज्ञान दे सकता है जब तक उन्होंने सौ डेढ़ सौ क्लाइंट के ऊपर काम नहीं किया हो, अलग अलग चैलेंजेस फेस नहीं किया हो, अलग अलग बजट में लोगों से क्लाइंट के काम नहीं किया हो, वो कुछ नहीं कर सकता। वो क्या करेगा, वो एक आर्टिकल लिखेगा, इंग्लिश में चार पांच कंटेंट लिखेगा और एक बढ़िया एडिटर हायर करेगा, सामने बोलेगा बढ़िया एडिटिंग, आपको लगा बढ़िया एडिटिंग है तो कंटेंट अच्छा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। उस चक्कर में क्या हुआ कि आप ह्यूमन इमोशन वाली चीजों से, Human Psychology वाली चीजों से दूर हो गए, है ना, और आप सामने वाले की बातें सुनना स्टार्ट कर दिया, उसकी कॉपी करना स्टार्ट कर दिया, भाई वो ऐसा फॉन्ट ले रहा है तो मैं भी ऐसा फॉन्ट लूंगा, वो ऐसा एडिटिंग कर रहा है तो मैं मैं भी ऐसे ही मतलब एडिटिंग करूंगा, वो ऐसे कपड़े पहना तो मैं भी ऐसे कपड़े पहनूंगा। तो ये चीजें दौर में शुरू हो गई। अब इस चीजों को हमें ब्रेक करना पड़ेगा। अब ब्रेक करने के लिए हमें सबसे पहले रियल चीजें पता होनी चाहिए, है ना, कि रियल चीजें क्या है। तो अभी इतना मैंने बताया, और इससे कितने लोग एग्री करते हो वो पहले बताओ, और इससे क्या समझ में आ रहा है पहले ये बताओ, फिर फिर हम आगे चलेंगे।
यस सर, बिल्कुल एग्री इससे। इंफॉर्मेशन तो काफी ज्यादा मतलब प्रॉब्लम आती है कि सही और गलत कौन सी है, ये जज करना काफी मुश्किल हो जाता है।
हाँ, मतलब कोई और कोई फील कर रहा है ये चीजें?
सर हाँ।
हाँ सर, बिल्कुल।
हाँ सर।
पहले पहले हमें जिस पे ट्रस्ट होता था हम उसके चैनल पे जाके देखना पसंद करते थे। आजकल आपके चैनल पे ही परोसी जा रही है चीजें, जिससे हमें दूर हटना है कि हाँ वो चीजें मतलब यार पहले अब सोचो, हम पहले फास्ट फूड बहुत कम खाते थे, जब कभी दोस्तों के साथ जाना होता था तो जाके एक बर्गर खा लिया या मोमोज खा लिया, लेकिन स्विगी आने के बाद में फास्ट फूड कितना ज्यादा कंज्यूम करने लगे हम, क्योंकि हमारे घर तक आ जाता है,
घर पे आ रहे हैं।
हाँ सर।
है ना। तो हम वो किसके लिए खराब है? स्विगी के लिए तो अच्छा है, वो तो पैसा बना रहा है, बुरा किसके लिए है?
हमारे लिए।
हमारे लिए।
हाँ,
हमारे लिए।
हमारे लिए सर।
क्योंकि कि वो चीज वो क्योंकि तुम्हारे घर तक आ रहा है ना, अब तुमको लग रहा है चलो ठीक है घर तक कहाँ जाने की जरूरत नहीं, तो वो तुम्हारे वॉल तक, तुम्हारे फीड तक कोई चीज आ रही है, तो उसको हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा। समझने के लिए पहले हमारे पास इतना ब्रेन, हमारा डबल आईक्यू हमारा होना चाहिए कि हमें पता हो कि सामने वाला का गेम क्या है, वो क्या चलाना चाहता है। सेम क्लाइंट में होता है, सेम सेम डिजाइन बनाने टाइम होता है, सेम सारी, ठीक है। अब सबसे पहला जो यहाँ पार्ट आता है जो है रिएक्शन। इसने बंदे ने एकदम सही बात बोला था कि रिएक्ट क्या करते हो आप चीजों को देख के। देखो आप ना सौ में से ना 99 डिजाइनर है ना कि पूछोगे कि भाई आ, आप ना, आपको, आप जब घर से बाहर निकलते हो ना, किसी से पूछ लेना आप, जो अपने आप को बहुत क्रिएटिव मानता है, जब आप घर से बाहर निकलते हो तो एज ए डिजाइनर आप क्या देखते हो? तो बोलेगा कि मैं होर्डिंग देखता हूँ, मैं टाइपोग्राफी देखता हूँ, फॉन्ट कैसे लिखा है, मैं मैं ना कलर देखता हूँ, कलर कैसे चूज किया है, है ना, यही बोले बोलेगा। आप लोग यही देखते हो, देखते हो ना,
हाँ सर।
हाँ, हम्म।
सब
यस।
Yes sir.
सही देखते हो। और जब और जब सामने वाले बोलेगा कि मैं ये देखता हूँ, तो आप उनसे कनेक्ट हो गए कि यार ये तो मेरे जैसा है, मतलब ये ये तो लग रहा है एकदम तगड़ा तगड़ा ही बंदा होगा, है ना, मतलब होता कि आप उससे ट्रस्ट लेवल अप हो गया।
हाँ। हम्म हम्म, हम्म।
लेकिन क्या वो जो आप कलर देखते हो, जो टाइपोग्राफी देखते हो, क्या वो आपको पता नहीं है?
पता है।
पता तो, तो फिर क्यों देखते हो?
क्योंकि वो हमारे थॉट से मैच कर रहा है इसलिए।
कि हमारे
हाँ, थॉट से मैं तो उसे सीखा क्या, देख के क्या सीखा? क्या आप मतलब हाँ मैं भी यही लेता, उसने ये लेता, मतलब मतलब मैं सही हूँ, अपना ईगो को आपने जस्ट वो दिया कि हाँ चलो मैं सही हूँ, है ना।
सेटिस्फाई कर दिया।
सीखा क्या उससे,
कुछ नहीं।
कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं।
है ना, मतलब कुछ कुछ भी नहीं सीखा। मैं भी पहले ऐसी था, मैं भी ये चीजें ना जब निकलता तो सारी चीजें देखता था, है ना। लेकिन एक्चुअली क्या होता है कि वो हमें देखना ही नहीं है, हमें क्या देखना है कि वो जिसके लिए वो बनाया गया है उसका क्या रिएक्शन है और ये चीजें किसके लिए बनाई गई है, ठीक है।
हम्म।
जस्ट फॉर फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप समझो कि आप किसी मॉल में गए, शॉपिंग स्टोर में गए, है ना, वहां पर आपने कोई ना कोई आपने पैकेजिंग देखा जो रिसेंटली ऐड हुआ है, आपको ना बहुत अट्रैक्ट किया वो, ठीक है। अब आपको अट्रैक्ट किया, फिर आपने देखा कि यार ये चीजें किसके लिए बनाया होगा, तो आप पहले आप देख लिया भाई क्या मस्त लग रहा है, उसका फोटो खींच लिया, आपने ग्रुप में दोस्तों को दिखा दिया या आपने ऑफिस में भेज दिया कि देखो यार कितना अच्छा पैकेजिंग डिजाइन किया है, तो उससे आपने कुछ नहीं सीखा। लेकिन अगर आप वहां पे दस मिनट एक्स्ट्रा खड़े हो जाते हैं, दस मिनट, है ना, और देखते हैं कि किस टाइप के लोग उस पैकेजिंग को टच कर रहे हैं या किस टाइप के लोग, आपने उसको उठा के देखा, इसका मतलब अपना बारे में आप सब कुछ जानते हो, ठीक है। थोड़ी देर रुके और देखा कि देखा कि दस लोग आए, उसमें से एक बंदे ने उसको पैकेजिंग को उठा के देखा, है ना। अब अब उस बंदे के बारे में आपको सब चीज पता चल गया। जैसे मछली वाली बात बताई थी कि एक मछली अगर आटा खाती है तो उस टाइप के हजारों मछली आटा ही खाएगी और कुछ नहीं खा सकता, खाएगा ना।
हम्म।
तो आपने देखा है कि भाई एक बंदा है जिसके कपड़े एकदम मॉडर्न है ना, फुल फुल सिल क्या बोलते हैं उसको, लेंथ वाला जो टी शर्ट है या वो सारी चीजें पहन के आया हुआ, उसने उस पैकेजिंग को अट्रैक्ट किया। इससे क्या आपने डिकोड कर लिया कि उस उस टाइप के जो जितने भी लोग होंगे ना उनको ये चीजें अट्रैक्ट करेगी, करेगी ना।
हाँ सर।
हाँ सर।
तो आपने आपने कहाँ सीखा? आपने पैकेजिंग का डिजाइन देखे सीखा या पैकेजिंग के रिएक्शन देखे सीखा?
रिएक्शन।
रिएक्शन।
हाँ, तो रिएक्शन, हाँ वही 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 रिएक्शन या ऑब्जर्वेशन जो भी जो भी आप बोल लो, तो काम कौन सा आएगा कि भाई हाँ ये फॉन्ट बिल्कुल सही लिया है या ये फॉन्ट गलत लिया है, यार यहाँ पे ना सेरिफ नहीं सेंस सेरिफ होना चाहिए, स्पेस कम है, उससे आपने सीखा?
ऑब्जर्वेशन
या कोई होर्डिंग लगा हुआ आपने पांच मिनट देखा किस टाइप के लोग गुजर रहे हैं, किसकी नजर पड़ रही है, है ना, कौन अपना गाड़ी हल्का स्लो करके देख रहा है, किससे आप सीखोगे?
जैसे जैसे फॉर एग्जांपल आपने, आप कहीं पे जा रहे हो और आपने देखा कि भाई एक कोई एक कोई ना एक किसी डांस शो का ना बैनर लगा हुआ है, ठीक है, डांस कोई टीवी पे शो आने वाला है या कोई, चलो चलो डांस शो छोड़ दो, किसी ना किसी भी बैग का, मान लो कि एक, एक ना ट्रेवल बैग का ना एक बहुत बढ़िया सा एक होर्डिंग लगा हुआ है, ठीक है, और आपने देखा, आप, आपने वो देखा यार क्या मस्त है, क्या फोटोग्राफी करी है, क्या ये करी है, और करके अपना निकल गए, पहला ऑप्शन। ऑप्शन नंबर टू, आपने आपको अच्छा लगा, आपने देखा कुछ नया बनाया इस बंदे ने, तो अगर मेरे पास टाइम है तो दो मिनट देखता हूँ किस लोगों का नजर इस पे जाता है, ठीक है। आपने देखा कि उस, उस पे ना नजर ना जो उस ब्रांड ने टारगेट जो आपके दिमाग में चल रहा था ना वो तो यहाँ हो ही नहीं रहा है।
हम्म।
आपने सोचा था कि भाई यहाँ पे ना यंगस्टर लिया हुआ है, ट्रेवल लिया हुआ है, तो यंगस्टर इस पे अट्रैक्ट करेंगे, लेकिन आपने उल्टा देखा, आपने देखा कि जो अंकल टाइप के एज के लोग हैं ना, थर्टी प्लस फोर्टी प्लस मेरे जैसे लोग, उन लोगों का ध्यान उसमें ज्यादा जा रहा है, है ना।
हम्म।
तो ऐसा क्या उसने कर दिया कि इसका ध्यान ज्यादा जा रहा है, है ना। फिर आपने देखा, फिर आपने देखा कि भाई ये चीज इसके इसमें एड में ऐसा क्या था, ट्रैवल बैग में ऐसा क्या था कि जो यंगस्टर को छोड़ के आ, मेरे जैसे मतलब थर्टी प्लस वाले, थर्टी फाइव प्लस वाले लोग देख रहे हैं, क्या क्या लॉजिक हो सकता है इसके पीछे, ये बताओ।
तो हो सकता है कि जो मतलब अंकल टाइप के लोग हैं वो यंगस्टर वाले जो अपने सेल्फ थे उसके साथ कनेक्ट कर रहे हैं।
नहीं मतलब देखो अभी क्या होता है, देखो अब इसके पीछे लॉजिक होता है। आपने डिकोड करना स्टार्ट किया तो ट्रैवल करना हर किसी को पसंद है, हर किसी का वो है।
हम्म।
जो यंग बंदे हैं ना वो तो कर ही लेते हैं, उनके पास पैसा नहीं होता तो वो कॉस्ट कटिंग करते हैं कि भाई मैं ट्रैवल बैग ना, अगर मैं चार बंदे जा रहा हूँ ना तो एक बंदा अपना बैग लेके जाएगा, उसमें सामान रख देंगे, नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि उनका पैसे होते नहीं है, है ना।
हाँ।
हम्म।
हम्म।
अब यार जिस बैग का प्राइस ही छह सात हजार है, उसका टारगेट ऑडियंस कौन होगा? जिसका पैसे होंगे, जाहिर सी बात है, है ना।
हम्म। हम्म।
हम्म।
अब मेरे जैसे लोग क्या है कि दिन भर गधों की तरह मेहनत करते हैं,
जॉब करते हैं लेकिन
हम्म।
मेहनत करते हैं ना, घूमने नहीं जा पाते, मतलब जॉब भी करते हैं, मेहनत भी करते हैं, गधे की तरह काम करते हैं, नौ बजे से छह बजे तक लगे रहते हैं, सिर्फ
घूमने नहीं जा पाते हैं। हाँ। हम्म।
हम्म।
संडे के नाम पे एक छोटा सा वो मिलता है। जब हम इस टाइप की कोई चीज देखते हैं तो हम ना कनेक्ट हो जाते हैं उसके पीछे, है ना।
हाँ।
हम्म।
हम्म।
अब वो चीज तो मुझे तो बाद, मुझे तो बैनर देखे तो पता नहीं चलेगा ना, मुझे तो जो ऑडियंस का जो ऑब्जर्व करेंगे तभी तो मालूम चलेगा हमें,
हम्म।
हम्म।
है ना।
हम्म।
उसके बाद सेकंड फेज में जाएंगे कि फॉन्ट कैसा रहेगा, वो तो आपको पता ही है ऑलरेडी, वो तो आता ही है, उसमें सीखना क्या, उसमें जस्ट ज्यादा ज्यादा क्या कर सकते हो, गलतियां निकाल सकते हो कि भाई जो यार ये ना फॉन्ट नहीं होना चाहिए था, ये फोटो नहीं होना चाहिए था, ये फोटो में लाइटिंग ही बेकार है, फोटो में तो कोई लॉजिक नहीं, ये सब ना अपने आप को धोखा देने वाली बात है, है कि नहीं है?
हम्म। हम्म।
हाँ सर।
बताओ कितने एग्री करते हो और अभी तक क्या क्या चीजें दिमाग खुल रहा है या बंद है,
नहीं नहीं सर, खुल रहा है दिमाग।
हाँ सर।
क्या खुल रहा है बताओ
ये- वो Human Psychology का बारे में थोड़ा पता चल रहा है कि कैसे लोग अलग अलग डिजाइन को देख कर कौन सा मार्केट टारगेट होता है और कैसे रिएक्ट कर रहे हैं।
रितु, तुम, तुम बताओ रिजुराज।
जी सर, Human Psychology के बारे में एक तो पता चला, दूसरा ये पता चला कि जो असली डिजाइन होता है वो हम लोग अ, बाहर निकल के ही सीख पाते हैं, और जो हम लोग आज तक देखते थे टाइपोग्राफी, कलर, फॉन्ट, वो हम लोग सही चीज पे को देख ही नहीं पा रहे थे।
हाँ। हाँ।
असली हम लोग को देखना था कि टारगेट कौन हो रहा है।
ठीक है, अब ये है पार्ट, ये है पार्ट नंबर वन, पहला पार्ट जो है कि हमने, हमको अपना नजरिया बदलना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा ना।
बट
अगर हमें एक्चुअल में सही चीज सीखनी है, लाइफ में कुछ ग्रो करना है, कल को जब यार अस्सी नब्बे साल के हो जाओगे, मरने मरने का हालत होगा, तो खुद पे प्राउड फील करोगे कि यार मैंने ना कुछ उखाड़ के जा रहा हूँ, है ना, या फिर जिंदगी में गधों की तरह मेहनत करके जा रहा हूँ, वो, वो, वो नहीं रहेगा हमने तो।
हम्म।
क्योंकि हम तुमने जितना ज्यादा तुम डिकोड करना स्टार्ट करोगे ना, उतनी ज्यादा तुम लाइफ में कम चीट होगे, कम फ्रॉड होगा तुम्हारे साथ, और ज्यादा अर्न करोगे, क्योंकि तुमको ना हर चीज पता है, लोगों के बोलने से पहले ही तुमको पता है कि ये इसको, इसके दिमाग में क्या चल रहा है, है ना।
हम्म।
हम्म।
तुम सेल्स में इतना तगड़े हो जाओगे ना, तुम कुछ ही बेच सकते हो लाइफ में, बेच, बेच नहीं सकते,
हम्म।
है ना। अब दूसरी, अब दूसरी, ये था फर्स्ट पार्ट। दूसरा पार्ट आता है कि हम, हम खिचड़ी से कैसे, कैसे बचे। हमारा दिमाग जो बना हुआ है, हमारा दिमाग एक बहुत तगड़ा हथियार है, लेकिन उसको, उसमें अगर जंग लग जाएगा ना, थोड़ा सा भी जंग का एक थोड़ा सा भी पार्ट लग जाए तो पूरे के पूरा खराब हो जाएगा, खराब हो जाएगा ना।
हम्म।
वो जंग क्या है? गलत, गलत इन्फॉर्मेशन, गलत नॉलेज, है ना, जो कि हमें आजकल रील के थ्रू हमारे अंदर घुस रहा है, जहाँ हम खुद ले रहे हैं, ये नहीं कि मतलब हम, हमें कोई दे रहा है तो हम ले रहे हैं, हम खुद जाके उसको कंज्यूम कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे स्विगी वाला बात बताया, हम खुद फास्ट फूड खाते हैं, फिर बाद में बोलते हैं साला तबीयत खराब हो गया, फिर, फिर गुस्से में क्या करते हैं, ऐप को डिलीट मार देते हैं, फिर एक दो महीने के बाद फिर से इंस्टॉल कर लेते हैं, है ना, यही होता है।
हम्म।
लेकिन हमारी इसमें गलती है। अब बात आती है कि देखो अब क्या होता है कि पहले ना, पहले क्या था कि इतना ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं था, बहुत ज्यादा मतलब इन्फॉर्मेशन नहीं था, तो जब दो सी टाइप के लोग थे ना, उनके पास इन्फॉर्मेशन ही नहीं था, है ना। आज के, आज के डेट में सबके पास इन्फॉर्मेशन है, तो सब कोई ज्ञानी है, समझ रहे हो। अब मान लो कि किसी कंपनी ने कोई चीजें, और हर किसी का थॉट अलग हो सकता है, आपका मेरा थॉट अलग हो सकता है।
हम्म।
दूसरी सबसे बड़ी जो मिथ है, जो सबसे बड़ा जो मिथ है, डिजाइन, जो डिजाइन होता है ना, वो, वो, वो क्या हो सकता है कि आपको पसंद आए, दूसरे को पसंद नहीं आए, तीसरे को पसंद नहीं आए, उस टाइप से चीजें बनाई जाती है, जबकि ऐसा नहीं है। वो हाँ, सब्जेक्टिव की बात कर रहा था, वो ना आर्ट में होता है, ठीक है।
सब्जेक्टिव।
डिजाइन तो भाई सबके में सेम फीलिंग होना चाहिए। जो आपने कोई एड बनाया है तो सबको सेम फीलिंग होना चाहिए ना।
हम्म।
अगर आप किसी इमोशन को हिट कर रहे हो तो सबकी हिट करोगे, है ना।
हम्म। हम्म।
ये तो नहीं कि भाई अच्छा कि कोई रो दिया, कोई हंस रहा है, कोई, कोई, कोई इस पर डांस कर रहा है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना।
नहीं।
मतलब होता है कोई अगर एड एडवर्टाइजमेंट कोई बनता है, कोई इमोशनल होता है तो हम सब, आप भी इमोशनल होते हो, हम भी इमोशनल होते हैं।
नहीं।
ऐसा तो नहीं कि मैं इमोशनल हो रहा हूँ और आप हंस रहे हो, ऐसा तो नहीं होता होगा ना। आप हंस रहे हो, सामने वाला आपका दोस्त उसी म्यूजिक टोन पे डांस कर रहा है, नहीं होता ना।
नहीं।
इसका मतलब क्या होता है कि अ, लेकिन, लेकिन आर्ट वर्क में अगर कोई आर्ट बनाते हैं, मैंने कोई आर्ट बनाया, मान लो कि मैंने एक बहुत अच्छी पेंटिंग बनाई, तो हो सकता है मुझे पसंद नहीं आए, आपको पसंद आए, हो सकता है आपको पसंद नहीं आए, किसी और को पसंद आए, है ना।
हम्म। हम्म।
तो मैं, मैं जब मैं यूट्यूब पे आया था तभी से मैं बोल रहा था कि डिजाइनिंग आर्ट नहीं है, बोल रहा था ना मैं, किसी को पता है जब मैंने स्टार्ट किया था
हम्म। हम्म।
हाँ सर पता है।
बोला, मैं शुरू में ही बोला था कि भाई डिजाइनिंग को आर्ट के कैटेगरी मत लाओ, है ना। ये ब्रेन माइंड हैक है जो मैंने बताया था, किसी को अगर याद हो तो।
हम्म।
हाँ सर, बोला था।
है ना? मैंने मैं अपने सारे कोर्सेज में यही बोलता हूँ। तो कोई चीजें, कोई चीजें क्या हो, अच्छा ये चीजें हम भी डिकोड कर सकते हैं अगर हमारे ब्रेन में जंग नहीं लगा हो तो, ठीक है। मान लो कि नोकिया ने लोगो बनाया, ठीक है, अब आपको पर्सनली आपको अच्छा नहीं लगा, फॉर एग्जाम्पल आपको अच्छा नहीं लगा क्योंकि आपको उतना उस लेवल तक का नॉलेज नहीं है, ठीक है।
हम्म।
फिर आपने अपने ईगो को, है ना, जो आप, जो आप सोचते हो, जो आपकी थिंकिंग है, उसको जस्ट एक ठप्पा लगाने के लिए कि मैं सही सोच रहा हूँ, आपके सामने एक रील आ गया, उस बंदे में, उस बंदे ने लो, लोगों, लोगों बकवास है, ये है वो है, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, आपने उसको देख लिया, आपने मैच कर लिया, यार क्या बात है, सही बोला है बंदे ने, तो आपकी जो लर्निंग पावर थी ना वो खत्म हो गई, खत्म हो गई ना, क्योंकि आपको जवाब मिल गया अपना, है ना भाई, आपको मिल गया जवाब कि हाँ हाँ मैं सोच रहा था वो सही है,
हम्म। हम्म। हम्म।
बायस।
है ना। बाय बायस बोलो या उसने अपने हिसाब से बोला ना, जो उसको समझ में आता है।
हम्म।
अब वो, अब उसके,
साइकोलॉजी में कंफर्मेशन बायस बोलते हैं इसे।
हाँ जो भी बोलते हैं मुझे नहीं पता उसके बारे में। तो भाई अब, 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 अब तुमने सोच लिया, अब क्या होगा, वही चीज अगर कोई बढ़िया बंदा, कोई अगर एजेड बंदा बोलता है ना, मान लो कि दो ऑप्शन है आपके पास, नोकिया ने लोगो बनाया है ना, एक यंग बंदा है जिसकी एडिटिंग बहुत अच्छी है, है ना, उसने बोला कि लोगो बेकार है, है ना, बकवास है।
हम्म।
दूसरा ऑप्शन नंबर टू, एक बहुत बड़ा प्रोफेसर है जिसकी एज अस्सी नब्बे साल है और किसी बहुत ही खराब ऑडियो में बोल रहा है कि ये सही है और अच्छी अच्छी चीजें बता, बता रहा है कि ये, किसकी बात मानोगे आप?
सर दिमाग एडिटिंग की साइड जाएगा, बट
जो ओल्ड बंदा, जो ओल्ड होगा।
एडिटिंग के साथ जाएगा ना दिमाग, तो जाहिर बात है कि तुम बोलो यार कितना काम किया यार बंदे को, कितने, कितने फॉलोअर है, इतनी चीजें है, क्या
बात वही सही बोल रहा है। हाँ। हम्म।
हम्म।
मस्त, इधर टेक्स्ट सारा जूम, हाँ म्यूजिक ही मस्त है, बंदा देखने में स्मार्ट है, तो सही बोल रहा हूँ
<laughs> हाँ
हम्म।
ना, यही, यही थॉट होता, यही थॉट होता है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ
तो उसने क्या किया कि आपका इमोशन, आपका जो साइकोलॉजी है उसको पढ़ लिया है सामने वाले बंदे ने,
हाँ हाँ।
हम्म।
उसको पता है कि अगर मैं अच्छा एडिटिंग करके डालूंगा तो मैं अगर झूठी बोलूंगा तो वो सही लगेगा।
क्योंकि हमारे माइंड को प्लेजेंट चीजें पसंद आती है।
हाँ, ज-, जाहिर सी बात है, कुछ झूठी बोलूंगा तो सही, सही लगेगा,
सही होगा।
हम्म।
है ना। तो इसीलिए, अ, लेकिन, लेकिन ऐसा तो, ऐसा तो हो नहीं। इसके, इसमें क्या, इसमें ये सब देखते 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 नुकसान किसका हो रहा है?
हम्म।
आपकी जो ब्रेन की जो पावर थी, जो चीजों को समझने की, क्या लग रहा है, बढ़ रहा है कम हो रहा है?
हम्म। कम हो रहा है।
कितना,
कम हो रहा है।
कम हो रहा है सर।
कितना कम हो रहा है?
कम भी नहीं हो रहा, स्टक ही हो रहा है एक तरीके से।
यूज ही नहीं हो रहा सर।
क्या, क्या
गलत डायरेक्शन में जा रहे हो।
कितना कम हो रहा है? अगर मैं परसेंटेज के हिसाब से बात बोलूं तो हर दिन कितना कम हो रहा है?
फाइव परसेंट
सर नाइन्टी परसेंट बोल सकते हैं, क्योंकि इसी टाइप का कंटेंट है सिर्फ
Five five to ten percent.
आपकी कोई थिंकिंग नहीं रह रही है, है ना, आपकी कोई थिंकिंग नहीं।
नेट पे। हाँ।
फिर वो चीजें, वो चीजें रिफ्लेक्ट कहाँ करती है?
I think
आपके वर्क में। आपको आइडियाज नहीं आते, आइडियाज के लिए आप उसी बंदे के पेज पे जाते हो, उसी बंदे के, अ, वेबसाइट पे जाते हो, उसी बंदे के डिजाइनिंग को फॉलो करते हो।
हम्म।
तो जो आप क्रिएटिव थे बचपन से, अब क्या बन के रह गए हो ये बताओ,
Pinterest
एक लूप में फंस गए।
इन्फ्लुएंस्ड बन के।
झंडू बाम।
फॉलोवर बन गए।
है ना। अब वो, वो, वो भी, वो, अ, अ, और फिर आप खुद फॉलोअर बन गए हो और दूसरे को गाली देते हो कि भाई आपका कोई भक्त कैसे हो सकता है,
और खुद बैठे हैं।
हम्म।
बोलते हो ना, कोई इतना अंधविश्वास से कैसे हो सकता है जो उसको लिए
हम्म। हम्म।
हम्म।
अपने एक बाबा के लिए अपना जान दे देगा। आप क्या कर रहे हो?
हम्म।
वही।
वही कर रहे हो। और इसके पीछे इसमें इसमें मेन रोल क्या प्ले करता है कि आपकी साइकोलॉजी को किसी ने पढ़ लिया है, उसको पता चल गया है कि आपको ये चीजें पसंद है और वो चीज आपको सर्व कर रहा है, वो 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 दिन दिन अर्न कर रहा है। फिर बाद में खुद ही आप बोलते हो कि ये साला बकवास आदमी है, कमा कितना रहा है, इतना इतना क्लाइंट इसको आता कहाँ से, ये आपके वजह से क्लाइंट आ रहा है।
हम्म।
आपने फॉलो किया, उसका नंबर बढ़ा, नंबर बढ़ा, सामने वालों को, सामने वाले की भी साइकोलॉजी है, एक ब्रांड की भी साइकोलॉजी होती है कि भाई इसके अच्छे फॉलोअर तो अच्छा नॉलेज होगा, मतलब होता है ना, जब तक उसको
हम्म।
हाँ।
पता, उसको पता कब चलता है, जब उसके साथ काम करता है, है ना।
हम्म।
अब जितने भी इस टाइप के लोग आपने देखे होंगे ना, इस, इस टाइप की चीजें होती है, है ना, वो, वो, वो कभी भी अपना वर्क ज्यादातर शेयर नहीं करेगा, है ना। और वो वही, और, और उस वर्क को अगर आप फॉलो करने जाओगे, जो मान लो कि उस, वो बोलेगा कि हाँ ये लोगो मैंने बनाया है ना, आप ना उस, उस ब्रांड का, जिस ब्रांड का बोलो, जो इस टाइप के लोग होते हैं, उस, उस ब्रांड को ना एक साल के बाद विजिट करो, मैं 200% गारंटी के साथ में बोल सकता हूँ उस ब्रांड ने अपना लोगो बदल दिया होगा, गारंटी।
हम्म।
अब जा, या अगर कोई डिजाइन बोला हो ना तो बदल दिया होगा अपना डिजाइन, क्योंकि वो भी इसी, इसी साइकोलॉजी में फंस गया कि उसके बाद इतना है भाई, उसके हर रील वायरल होते हैं, इतना नॉलेज है, है ना, इतनी, इतनी अच्छे अच्छे यू हो, तो वो ही फंस, ब्रांड ही फंस गया, क्योंकि ब्रांड के पास उतना भी, वो तो हमारे पास नॉलेज है ना, क्योंकि वो भी देखने समझने की शक्ति खो चुका है, वो बस अंधे होता है ना कि जिधर लाइट दिखी उधर ही तरफ जा रहा है, भाई अंधेरे कमरे में बंद कर जाए, जिधर लाइट दिखी उधर ही जाओगे ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
तो इस समय क्या हुआ कि आपकी जो लर्निंग पावर थी वो क्या हो गया,
कम हो गया या फिर स्टक हो
कम हो गया।
खत्म हो गया भाई, खत, आपके लोहे में जंग लग गया, जाहिर सी बात है, वो
गया, खत्म हो गया।
कम।
धीरे धीरे खत्म होता जाएगा जब तक आप उसको क्लीन नहीं करोगे, वो ना वो खत्म होता ही जाएगा, धीरे धीरे खत्म होता जाएगा।
हम्म।
इस सबसे बचना कैसे? अच्छा ये, अच्छा कोई चीज बुरी होती है तो उस, उसमें एक, एक, एक वो भी लेके आता है, एक, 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 एक,
हाँ।
पॉजिटिव।
एक मतलब अपॉर्चुनिटी भी आपके लिए लेके आता है ना।
बेनिफिट। हाँ।
अब मैं क्या सीखता हूँ, मैं कैसे, अच्छा आपको क्या सीखना है, ये मैं कैसे सीखता हूँ, ये सब चीजें अभी, अभी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमने क्या किया कि हम सीखते कैसे हैं ना, हमें सबसे पहले उसको ठीक करना पड़ेगा, करना, करना पड़ेगा। ये बताओ सही बात है गलत बात है?
हाँ हाँ सही है।
सही है।
सही बात है। अब ये, ये था पार्ट नंबर 2 कि हम कंज्यूम क्या करते हैं और हम उसको क्रॉस चेक कितना करते हैं, है ना।
सर यही रीजन है कि ट्यूटोरियल हेल में फंस जाता है आदमी कि वो देखता रहता है देखता रहता है सीखता कुछ है नहीं।
हम्म।
हाँ वही, वही तो बात, वही तो बात। ट्यूटोरियल से अगर कोई सीखना होता तो आज हर कोई बंदा तगड़ा होता भाई। इंटर, इंटरनेट पे ना हर चीज बनाने, साला रॉकेट बनाने की भी ट्यूटोरियल है, जाके देख लो, बन गया <laughs> सब चीज का है, लेकिन हुआ नहीं ना वो सारी चीजें, क्योंकि ट्यूटोरियल ट्यूटोरियल ही होता है, ठीक है।
बम बनाने का भी है। <laughs>
अभी रुको मैं अनम्यूट का ऑप्शन देता हूँ, तब तो फोटोशॉप ओपन हो रहा है, तब तक करता है। डेटा कहाँ है? डेटा इस तरफ है या डेटा उस तरफ है?
सर ऑडियंस की तरफ है एक्चुअल डेटा तो।
जरा मार्केट से।
है ना,
हम्म।
रियल लाइफ।
और
जनता की तरफ है, है ना, कि भाई आ, उस तरफ तो डिजाइन है, उसके बारे में ऑलरेडी, उसके बारे में ऑलरेडी आपको सब पता है, हाँ, मतलब कि
हम्म।
यस सर।
चलो ये, ये फॉन्ट नहीं है तो वो फॉन्ट ले लेंगे, वो फॉन्ट नहीं तो ये फॉन्ट ले लेंगे, ये तो आपको पता है, ठीक है। जो रियल डेटा है, जो सीखने वाली चीज है, वो, वो इस तरफ है, है ना, मतलब उस तरह का पता इस तरफ है। तो अब आपको पता चल गया है कि उधर नहीं इधर है, तो इधर से कौन कौन सा डेटा आप ग्रैब करोगे, मतलब एक एक करके मुझे पॉइंट, पॉइंट बताओ। एक तो मैंने बताया कि वो चीजें भी रिएक्ट कैसे करता है, ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरी पॉइंट बताओ आप।
सर जो ऑडियंस है वो किस क्लास का है, क्लास हम लोग देख सकते हैं, एज एज भी देख सकते हैं कि कौन से एज सेगमेंट में आ रहा है।
बिहेवियर।
उसके बाद अगर हम लोग कौन सा, जैसे आपने मॉल वाला एग्जांपल दिया, तो अगर मॉल पे कोई प्रोडक्ट पिक कर रहा है तो हम लोग देख सकते हैं किस कैटेगरी का प्रोडक्ट पिक कर रहा है और कौन से सेगमेंट का प्रोडक्ट पिक कर रहा है, प्रीमियम है, मिडिल कैटेगरी का है, अल्ट्रा एक्सपेंसिव है।
ठीक है। हाँ। ठीक। ठीक है, ये एक सेकंड में एक एक करके ना लिस्ट बनाना बनाते हुए चलता हूँ जो जो आप बोल रहे हो। ठीक है, सबसे पहले तो हम करेंगे एज, है ना, एज ग्रुप देखेंगे,
हम्म।
स्क्रीन।
है ना। अब ये ध्यान लेकर रख के चलो कि हम बात कर रहे हैं मॉल में है अभी हम, ठीक है, अभी हम किसी मॉल में हैं और हमने कोई चीज हमें अट्रैक्ट किया तो हम मुझे लगा कि यार जब मुझे अट्रैक्ट कर रहा है तो और किसी को अट्रैक्ट करेगा ही करेगा, वो किसको अट्रैक्ट कर रहा है उसको हम डिकोड कर रहे हैं। ठीक है, मैं स्क्रीन बाद में शेयर करूंगा, पहले मुझे ही देख लो पहले। ठीक है, सबसे पहले सबसे पहले हमने एज डिकोड किया। ठीक है, सेकंड नंबर बताओ, दूसरे बताओ।
सर उसकी लोकेलिटी, मतलब भले मॉल में है पर उसके ड्रेसिंग सेंस से लग जाएगा कि वो गांव के एरिया से आता है या शहर के एरिया से आता है।
क्लास।
लोकेलिटी,
रीजन का कल्चर।
कैटेगरी पता चल जाएगी किस टाइप के ज्यादातर लोग इससे अट्रैक्ट हो रहे हैं और एज ग्रुप।
सर पर्सनालिटी बोल रहे
उस रीजन का कल्चर।
और फिर और उसी से ये भी पता चल जाएगा कि हाई प्रोफाइल मतलब मिडिल क्लास फैमिली है या हाई क्लास फैमिली का।
चलो, सब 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 सबसे पहले तो लिखा मैंने एज, दूसरे नंबर बताओ क्या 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 बताया आपने? Location.
Location,
Education background.
Demography.
Male female.
Location location ठीक है, और उसका मेल फीमेल सही बोला, जेंडर।
एजुकेशनल बैकग्राउंड भी हो सकता है।
वो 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 नहीं पता चलेगा भाई।
सर कौन सी क्लास से, कौन सी क्लास,
कौन से एज का?
सर उसके लिविंग स्टैंडर्ड्स।
कौन
या उसके लाइफ स्टाइल है
लिविंग स्टैंडर्ड मतलब वो किस टाइप का लाइफस्टाइल कैरी कर रहा है,
ना, लाइफ स्टाइल, ठीक है।
शॉर्ट्स में आ रहा है या फिर प्रॉपर फॉर्मल में आ रहा है।
सर एज भी मैटर करता है, कौन सी एज ग्रुप से है।
बोला भाई।
एज बोल दिया, एज बोल दिया।
बात करने का तरीका।
ओके।
और सर वो क- कौन सी क्लास मतलब हाई प्रोफाइल मतलब मिडिल क्लास से है या लोअर क्लास से है?
आ, मतलब उसको क्या बोले, क्लास है ना, A plus B plus audience class.
class, हाँ हाँ।
ठीक है, और बताओ।
वे ऑफ टॉकिंग।
क्या क्या?
वे ऑफ टॉकिंग।
कम्युनिकेशन स्किल्स बोल सकते
तो भाई किसी ने किसी ने प्रोडक्ट उठाया, उसमें वे ऑफ टॉकिंग कहाँ से तुमने ढूंढ लिया? वो क्या प्रोडक्ट से बात करेगा और भाई मस्त लग रहा
हैं। <laughs> चाल चाल।
है। ये कौन बोल रहा था?
कौन सा ब्रांड का कपड़ा पहनता है, जूता पहनता है, सब देखना।
चलो वो तो चलो ठीक है, वह- वह, क्या बोल दो उसको, क्या बोल सकते हैं है ना, ब्रांड ब्रांड कौन सा फॉलो करता है ना, ब्रांड
पर्सनालिटी पर्सनालिटी
हाँ, प्रीमियम।
है ना, मतलब ब्रांड कौन सा, चलो ले लेके चलते हैं कि ब्र- किस ब्रांड ब्रांड से मतलब इन्फ्लुएंस है ना, ठीक है।
तो जो प्रोडक्ट उसने उठा रखे हैं उसका
सर वो लाइफस्टाइल नॉर्थ कोरिया।
जो जो प्रोडक्ट उसने उठाया उसमें कलर,
उसका उससे उसका टिकट साइज भी पता चल सकता है कि हाँ उसका स्पेंडिंग कैपेसिटी कितना है और किस कैटेगरी के प्रोडक्ट्स उठा रहे हैं।
नहीं, वो तुमने देखा, जब तुमने देखा कि कोई बंदा आया दुकान पे फॉर एग्जांपल, उसने एक प्रोडक्ट उठाया, उसको अच्छा लगा, उसने प्राइस देखा, उसने रख दिया वहां पे, है ना?
हाँ।
ठीक है, तो इससे तुम्हें क्या पता चला?
एक्सपेंसिव हो गया
वो
मिडिल क्लास है।
सर।
उसकी फाइनेंशियल कंडीशन,
कैटेगरी है।
बाइंग एबिलिटी पता चला।
उसे कुछ नहीं पता चला, वो तो हो सकता है उसको लेना हो सकता है बाद में ले, नहीं लेना, वो तुम्हारी मर्जी, कुछ है ना, उसे उसे कुछ पता नहीं चला, उसके फेस के एक्सप्रेशन तुमको प, पता चलेगा, ठीक है, अगर तुम उसका फेस देख पा रहे हो तो, ठीक है।
हम्म।
तो पहली चीज वो, और वो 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 डेटा तुम्हारे पास में नहीं आएगा, है ना, वो डेटा आ, आता है मॉल वाले के पास होगा कि कितना लोगों ने परचेज किया, है ना, कितने लोगों ने देखा, कितने लोगों ने सप्लाई, वो तुम्हारे पास नहीं आएगा डेटा, ठीक है।
हम्म।
तुम एज ए डिजाइनर सोचो, फिर तुमने देखा उसका कलर,
हम्म।
ठीक है, कलर प्लस डिजाइन कैसा है, कलर डिजाइन लास्ट में देखते हैं कि भाई कलर डिजाइन कैसा है, ठीक है। और बताओ।
और फिर वो प्रोडक्ट कहाँ पर।
सर टाइप ऑफ प्रोडक्ट क्या है? टाइप ऑफ प्रोडक्ट ज्यादातर लोग का क्या देख रहे हैं?
नहीं चलो ठीक है, टाइप ऑफ प्रोडक्ट। अच्छा, उसके बाद तुमने देखा एक और चीज है आफ्टर रिएक्शन, है ना, रिएक्शन के बाद में भी आता है आफ्टर रिएक्शन की वो प्रोडक्ट पिक करने के बाद में उसने दूसरा कौन सा प्रोडक्ट पिक किया, ठीक है, समझ रहे हो?
हम्म।
नहीं समझे?
हाँ समझ गए।
मान लो तो हाँ, हाँ, मान लो कि तुम कहीं पे घूम रहे हो, ऐसे ही कहीं पे खड़े हो और बस ऐसे ही बैठे हो, मतलब देखा कि कोई कोई एक सामने तुम्हारे, चलो कपड़े लेने गए तुम मॉल में, तुमने देखा
किस कैटेगरी का दूसरा प्रोडक्ट लिया।
हम्म।
हम्म।
कोई आया, तुम कपड़ा ट्रैक लगा, तुमने तुम जस्ट ऐसे सीखने के लिए कि यार ये नया कपड़ा आया है, इसको पता नहीं कौन लोग ले किसके लिए बनाया हमें पता ही नहीं है। तुमने देखा कि भाई एक, एक कोई बंदी या लड़की आई, उसने उस कपड़े को उठाया लेकिन उसे लिया नहीं, लेकिन कुछ कोई और ले लिया उसके बदले, उसने लिया लेकिन लेके छोड़ दिया, कोई और ले लिया। तो उन दोनों के बीच में तो सिमिलरिटी पता चल जाएगी ना तुमको कि इसमें क्या था और उसमें क्या नहीं था।
हम्म।
हम्म।
नहीं चलेगा
हम्म।
हम्म। हम्म।
हाँ पता चल जाएगा।
हम्म, चल जाएगा।
और और इसी के इसी को अच्छा, अब अब देखो कि फेसबुक कितना स्ट्रांग है तुम्हारे Human Psychology को लेके, है ना। जो बात हमने अभी बात की है उसको एबी टेस्टिंग बोलते हैं,
हम्म।
हम्म।
बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको?
हम्म।
एबी टेस्ट।
फेसबुक एड्स में।
जानते हो जानते हो एबी टेस्टिंग के बारे में? किसी को पता है?
हाँ जो
हम्म।
ए बी फेसबुक एड में।
हाँ सर, हम जो सोचते हैं वो रिकॉर्ड कर लेता है वो।
अब देखो, फेसबुक जब तुम्हारा एड चलाता है या इंस्टाग्राम एड चलाता है तो तुमसे यही डेटा मांगता है ना,
हम्म।
हम्म।
यही मांगता है ना तुम्हारा डेटा।
हम्म, मांगता है।
हाँ।
कितना स्ट्रांगली तुम्हारे लाइफ में घुसा हुआ है ये बताओ। और तुम अपनी ये सारी चीजें वहां पे छोड़ के आते हो, इंफॉर्मेशन
हम्म।
छोड़ के आते हो, और तुम उससे कुछ नहीं सीखते हो, बस बस तुम चैरिटी कर रहे हो, दे रहे हो सबको, और लोग तुमको सामान बेच बेच के इकट्ठे हो रहे हैं कि कोई मिलियन फॉलोअर लेके घूम रहा है, कोई कोई लाखों कंपनी बना ली, कोई साला टी शर्ट घसिया घटिया टी शर्ट ब्रांड खोल के तुमको बेच दिया।
हाँ।
अब हम अब हम क्लाइंट के सेक्टर में जाते हैं। तीन टाइप के क्लाइंट होते हैं, है ना। टाइप ए है जिसको जिसने जिस जिस जिसको ना जॉब नहीं करना, उसको कुछ अपना स्टार्ट करना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना, उसको अपनी कंफर्ट लाइफ जीनी है कि वो वो तुमको वो हम चार्जेस को बताते हैं, वो ब्रांडिंग और डिजाइनिंग पे खर्च करना चाहता है दस दस हजार से लेके बारह हजार, ठीक है, टाइप वन दस हजार से बारह हजार खर्च करना चाहता है अपने इस पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो वो उस उसके नजर में ग्राफिक डिजाइनिंग की औकात इतनी ही है, ठीक है।
हम्म।
टाइप नंबर टू है, उसको पता है लेकिन अभी उसके पास बजट नहीं है, ठीक है, तो वो तुम्हारे में तुम्हारे में खर्च करना चाहता है, ग्राफिक डिजाइन पे खर्च करना चाहता है वो पच्चीस से तीस हजार, जो जनरली इस टाइप का क्लाइंट बहुत ज्यादा है मार्केट में, है ना, लेकिन पच्चीस से तीस की इतना खर्च करना चाहता है ग्राफिक डिजाइनिंग के ऊपर, और वो बोलता है भाई अगर हमारा फायदा होगा तो हम बढ़ा देंगे, मतलब होता है ना ऐसा,
हम्म।
हाँ।
हम्म।
है ना, और ठीक है, और यार क्या कहाँ चला गया ये, है ना। और टाइप नंबर थ्री पे हम आते हैं, जो है ब्रांड, जो है टाइप नंबर थ्री ब्रांड है, जो जो खर्च करता है तुम्हारा अस्सी हजार से लेके और डेढ़ लाख तक का खर्च करते हैं, है ना, करते हैं।
हो गया।
अब देखो, अब तुम बताओ कि अब आते हैं एजेंसी, है ना। एजेंसी भी तीन टाइप के होते हैं। फर्स्ट एजेंसी का काम क्या होता है कि social media marketing is not sale, sales, है ना। वो उससे बोलोगे तो वो तुमको ये बोलेगा कि भाई सोशल मीडिया सेल थोड़ी आता है, ठीक है, पहला नंबर। फिर वो दूस, दूस, दूसरे लेवल के एजेंसी बोलेगा, ये ये हो गया दूसरे लेवल, और ये दूसरे लेवल के एजेंसी बोलेगा कि थर्टी डेज थर्टी पोस्ट हम बना के देंगे। उसको कुछ आइडिया नहीं है कि क्यों पोस्ट बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, तो कुछ कुछ आइडिया नहीं है, ठीक है।
हम्म।
हम्म।
तीसरे लेवल का जो होता है वो वो प्रॉपर तुम्हारा ब्रांड, जो ब्रांड होते हैं, एजेंसी, जो रियल एजेंसी होता है,
हम्म। हम्म। हम्म।
ब्रांड होते हैं, जो ब्रांड वो हैंडल करते हैं, वो उसको सब पता होता है क्या वो वो पूरा Human Psychology सबको लेके, या फिर तुम उसको बोलो प्रॉपर ब्रांडिंग करते हैं वो पूरा, जिसमें सेल्स में अपने आप आने लगता है।
हम्म।
ये होता है एजेंसी। अब ये तुम खुद बताओ कि किस किसके लिए कौन सा क्लाइंट बना हुआ है।
सर ब्रांडिंग के लिए टाइप थ्री और type one thirty days thirty post.
नहीं, social media is not marketing वाला जो है ना, वो दस से बारह हजार वाले क्लाइंट के लिए ही हो सकता है ये, क्योंकि वो फिर कुछ बना के ही नहीं देंगे इतना।
हम्म।
नहीं, वो वो जो बना के देंगे उससे सेल्स ही नहीं है, क्योंकि उसको कुछ पता ही नहीं है। उसको लगता है सोशल मीडिया तो नॉलेज डालने के लिए, सेल थोड़ी आता है उससे।
हाँ।
हम्म।
तो चलो
हाँ, तो वो दस बारह हजार वाला क्लाइंट ही लेगा ये तो।
हम्म।
ठीक है। और ये थर्टी थर्टी पोस्ट वाला, उसने देखा है भाई काम बहुत है
हम्म।
हाँ।
और क्लाइंट को तो नॉलेज है ही क्या बनवाना है, तो हम हम बस अपना वर्क, अपना एक वर्कर लगा देते हैं जो इसके लिए पोस्ट बनाता रहेगा और हम उस कमाते रहेंगे।
हम्म।
एक बंदा वो हायर करेगा चालीस हजार सैलरी पे उसको ना दस क्लाइंट दे देगा या पाँच क्लाइंट दे देगा, है ना।
हम्म।
और क्लाइंट से ले रहा है मान लो तीस हजार भी ले ले रहा है, तो तीस को पाँच फाइव से ना मल्टीप्लाई कर दो, कितने हो गए?
डेढ़ लाख।
डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए ले रहा है तुमसे, है ना। चालीस हजार, चालीस हजार तुमको दे रहा है,
हाँ। हाँ, एक लाख दस हजार का ओवरऑल टोटल।
चालीस हजार तुमको दे रहा है, मतलब डबल ट्रिपल कमा रहा है। यही मैं अभी कब से बोल रहा था कि भाई तुमसे, तुमको अगर चालीस हजार दे रहा है तो तुमको बहुत ज्यादा तुमसे कमा रहे हो, जाहिर सी बात है।
हाँ। हाँ।
तो ये, ये इस केस में हो गया, फिट हो गया, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ।
अब जिसको ये ब्रांडिंग एजेंसी आती है तो उसके लिए ये, उस क्लाइंट के लिए ये क्यों मैटर नहीं कर रहे हैं, वो क्यों इतना दे रहे हैं, काम तो सब सेम कर रहे हैं, हो सकता है कि इससे बढ़िया डिजाइन इसका हो।
सर क्योंकि वो पूरे ओवरऑल ब्रांड को ह्यूमन साइकोलॉजी मतलब हर चीज को एक स्पेसिफिकली काम करते हो उस पे।
सेल्स आता होगा।
मतलब सर वो जो
तो ये सेल्स जनरेट करके दे सकता है।
डेटा होता है सर उनके पास।
हाँ, उनके पास एक्चुअली, हाँ, उनके पास एक्चुअली पूरा का
करना क्या है।
डेटा होता है।
पूरा ह्यूमन कैसे बिहेव करता है, साइकोलॉजी का डेटा प्लस फेसबुक से हेल्प लेके वो सब चीजें समझते हैं कि हमें कहाँ टारगेट करना है, किसको हिट करना है, क्या करना है, उसको सब चीजें पता होती होती है ना।
हाँ।
हाँ, भले ही दस पोस्ट बना दे फिर भी उससे सेल जनरेट कर लेंगे ये।
कर लेंगे, क्योंकि, क्योंकि उसको पता है। ये, अगर ये सारी नॉलेज तुमको है कि भाई तुमको, तुमको मान लो कि एक अगर एनर्जी ड्रिंक ही बेचना है, चलो एनर्जी ड्रिंक तो बहुत दूर की बात होगी, तुमको एक शूज, मतलब शूज भी चलो बहुत ज्यादा मैं बोल रहा हूँ, तो छोटे छोटे दस रुपए का प्रोडक्ट बेचना है तुमको, है ना, दस रुपए का
हम्म। पेन बेचना है।
पेन बेच दो।
शैम्पू बेचना है दस रुपए का, ठीक है, तब भी वो बेच देंगे, क्योंकि उसको ये सब चीजें पता है, ठीक है।
हाँ, शैम्पू। हम्म।
मछली की आंख भी।
ये, ये तो, ये तो तुमको बेचेगा ही नहीं, ये बोलेगा अरे यार सोशल मीडिया सेल थोड़ी आता है, उसके लिए तो आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा, यही बोलेगा ना ये,
हाँ। हाँ कि एड्स के लिए पैसा दो।
हम्म।
है ना, उसको, उसको पता ही नहीं है ये सारी चीजें। लेकिन अच्छा ये क्या करेगा, इसको ये अपना सोच के चलेगा कि भाई इसके पास सेल तो सही चल रहा है, बस मुझे ना मेंटेन करके ब्रांडिंग मेंटेन करनी है,
हम्म।
नॉलेज बात है भाई।
है ना। और ये जो, ये जो है ये सेल, सेल उसको ला के देगा, अच्छे देगा। सेल सिर्फ एड चलाने से नहीं होता, ब्रांडिंग से भी आता है।
मतलब ब्रांड बनाएगा उसका।
हम और तुम, जैसा कि मैंने तुमको बताया था ना, मैं तुम जितने भी यहाँ पे हैं सब एक नंबर है। अगर नंबर है तो डेटा भी छोड़ते होंगे पीछे, छोड़ते हैं ना।
हम्म।
अब वो डेटा अगर तुमने ग्रैब कर लिया, तुमने देख लिया कि भाई तुमने किस टाइप का डिजाइन पहने, क्या डिजाइन पहने, तो वो चीजें चल जाएगी। अच्छा, जैसा कि फॉर एग्जांपल आज के डेट में तुम देख रहे होगे कि टी शर्ट पे ना बहुत ही मॉडर्न डिजाइन बन के आ रहे हैं, देख रहे, देखा तुमने,
हम्म।
हाँ सर।
बहुत सारे डिजाइन, आगे बस एक लोगो होता है, पीछे बहुत अच्छा
हम्म। पीछे बहुत अच्छा, हाँ।
हाँ, और कलरफुल ज्यादा रह रहे हैं।
मतलब और, और वो वही चीज हो रही है जो मैंने तुमको याद है रील बनाया था मैंने कि ये फॉन्ट्स का ट्रेंड आने वाला है, मतलब मॉडर्न वर्सेस ओल्ड वाला,
हाँ।
हाँ सर।
हम्म।
वही डिजाइन सब आ रहा है,
हाँ सर।
वही फॉन्ट आ रहा है, वही स्टाइल आ रहा है, वही चीजें आ रही है, वही चीजें। अगर मैं सोचूं कि मैं क्या क्या
फॉन्ट भी वही आ रहा है।
फॉन्ट भी वही आ रहा है जो आप अ, बता रहे हैं।
फॉन्ट वही आ रहा था, लेकिन जब मैंने वो फॉन्ट डाला था तो नीचे लोग कह रहे थे पढ़ने में नहीं आ रहा, ये नहीं आ रहा, वो नहीं आ रहा, वो है ना,
हम्म।
अभी वो टी शर्ट में यूज।
समझ आ रहा? क्योंकि पता है क्यों किस किसके पीछे पीछे का लॉजिक है, तुम्हारा दिमाग ना बंद हो रखा है, है ना। तुमने जो पीछे जो तुमने तुम्हारा तुम्हारे दिमाग में डाला हो ना रीडेबिलिटी, रीडेबिलिटी हर जगह मैटर नहीं करता, एक जगह मैटर करता होगा जहां पे पढ़ते हैं लोग, जहां देखते हैं वहां, वहां क्या रीडेबिलिटी, समझ ना?
हम्म। हम्म।
हर जगह थोड़ी ना मैटर करता है, लेकिन तुम्हारे दिमाग में घुसा के डाला हुआ है कि ग्राफिक डिजाइनिंग मतलब रीडेबिलिटी, ये वो वो, क्योंकि वो तो यार वो तो आज से 100 साल पहले का कॉन्सेप्ट है, है कि नहीं है?
हम्म।
तो आज जो अगर तुम 2023 में बैठकर तुम कुछ कर रहे हो तो कुछ तो नया ढूंढोगे या कुछ तो नया सीखोगे या उसी के दिमाग में चलोगे, ये बताओ।
ये कुछ नया सीखेंगे।
जब, जब उस, जब उस जमाने में ना तो इंटरनेट था, ना जनता इतनी स्मार्ट थी, ना, ना मोबाइल फोन
हम्म
हम्म।
था, ना कुछ था, तो, तो कैसे तुम उसके हर एक चीज को उसको तुम ब्लाइंडली फॉलो करोगे? नहीं करोगे ना, है ना।
नहीं।
हम्म,
उसने, उसने रूल ऑफ थर्ड का आविष्कार किया, उसने गोल्डन रेशियो का आविष्कार किया, तुम क्या आविष्कार करोगे ये बताओ, है ना।
हम्म।
उस लेवल पर सोचोगे तब तो कुछ मिलेगा, या नहीं सोचोगे तो कैसे मिलेगा ये बताओ, मिलेगा,
हम्म। नहीं मिलेगा।
है ना। मैंने, मैंने, मैंने बहुत सारी चीजों का, मैंने बहुत सारी चीजों का मैं ट्राई करता हूँ कि मैं नई चीजें, अ, ढूंढ के नया रिसर्च ला के दूं जिससे फायदा हो कि हाँ चलो इस ये करने से ये होगा। मैंने दिया है बहुत सारी चीजें। शेप के बारे में ना कोई है ही नहीं, मैंने जो स्टार्ट किया था hard shape, soft, soft shape, पता है ना,
हम्म।
हाँ,
हम्म।
हाँ सर।
वो कितना रेलेवेंट है तुम्हारी जिन-, मतलब जिंदगी में, तुम्हारे एज ए, अ, करियर में, है कि नहीं रेलेवेंट, ये बताओ।
सर बहुत काम आया मेरे
बहुत सारा।
हम्म रेलेवेंट है।
तो, बहुत ही ज्यादा काम आया है।
इसके बारे में तुम ढूंढ लो कहीं पे, कोई बुक्स दिखा दो मुझे निकाल के, या कोई चीज दिखा दो, कहीं भी कुछ नहीं मिलेगा,
किधर भी नहीं है सर।
नहीं है ना, कहीं भी दिखा दो। वो मैं, वो मैंने ढूंढा, मैंने उसका नया नाम दिया, hard, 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 uh, emotion, soft emotion, मैंने नाम दिया उसको, और कहीं नहीं मिलेगा।
हम्म
तो देखो मैं छोटा मोटा आदमी हूँ, अगर, अगर मैं ही अगर कोई बड़ा वो होता ना, और मैं ये चीजें मैं, मैं किसी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ कोई बंदा होता और मैं ये चीज पे एक, एक बुक निकाल देता तो मैं भी इतिहास में दर्ज हो जाता, हो जाता कि नहीं ये बताओ।
हम्म
हाँ सर।
आराम से।
लेकिन जो लोग मुझे जानते हैं वो उसके लिए मैं इतिहास में हो चुका हूँ, वो, वो मुझे जिन्हों को जिनके जिंदगी में लाइफ में फायदा हुआ हो, ये चीजें मैं तभी कर पा रहा हूँ जब मैंने पुरानी चीजों को मैंने फॉलो नहीं करना स्टार्ट किया। हाँ मैंने दिमाग में रखा लेकिन मैंने उसको फॉलो नहीं किया,
हम्म
समझ रहे हो। अब ये नहीं मैं, मैं बोला फॉलो मत करो, दिमाग में रखना है तुमको, बस तुमको ये देखना है कि भाई आज के जमाने में जो जनता है वो कितनी स्मार्ट है पहले के जमाने से।
हम्म।
ये मतलब तुमको लग रहा है कि जनता बदला है या नहीं बदला है,
हाँ, स्मार्ट तो हुआ है।
और जो स्मार्ट हो रहा है तो पुराने ट्रिक कैसे अप्लाई करेंगे, नहीं करेंगे अप्लाई, जाहिर सी बात है।
हम्म
नहीं। हम्म।
वो, और, और नया ट्रिक जैसा कुछ है ही नहीं, तो वही पुराने ट्रिक, ट्रिक को तुमको नए वे में प्रेजेंट करना पड़ेगा, नए मॉडिफाई करना पड़ेगा।
हम्म।
उसके लिए तुमको दिमाग को तो समझना पड़ेगा ना, ये तो कॉमन सेंस है, बेसिक है कि जब तक तो तुम किसी के दिमाग को नहीं समझोगे तुमको चीजें बेचोगे कैसे,
हम्म।
नहीं बेच पाओगे ना,
हम्म।
नहीं बेच पाएंगे।
है ना। अब ये हर ब्रांड ना समझ चुका है, हर किसी के दिमाग को ना, आईफोन वालों को अपना कस्टमर के बारे में पता है उसको क्या चाहिए, है ना, सैमसंग को पता है, सबको पता है।
हम्म।
तुम्हें ही नहीं पता अपने कस्टमर के बारे में तुम्हारे कस्टमर को डिजाइन कैसा चाहिए, नहीं पता ना? तुम्हें क्लाइंट के बारे में नहीं पता कि तुम्हारे क्लाइंट को डिजाइन कैसा चाहिए।
नहीं पता।
मैंने तीन कैटेगरी के क्लाइंट निकाल दिए तुमको। अब तुमको ये बताओ, एक जो क्लाइंट का दस हजार रुपए अपने इस पे काम खर्च करना चाहता है, उसके लाइफ में क्या चल रहा होगा, पहले ये बताऊं, बस मुझे डिकोड करो, वो, वो डेली क्या करता होगा। उस, उस क्लाइंट का बजट है दस हजार रुपए, अपने ब्रांड पे खर्च करना चाहता है, ठीक है। तुम उसके मुझे डेली लाइफ के बारे में, अगर किसी में, किसी में इतना दिमाग है, इतना आईक्यू है, तो मुझे इसको सुबह छह बजे से लेकर रात के, रात के नौ बजे तक का प्लान बता दो, ये क्या करता होगा वो डेली।
पैसे कितने बचा वो सोच रहा होगा सर।
वो तो, वो तो, वो तो थोड़े दिन का काम हो गया, मतलब एक घंटा सोच लिया पैसा, वो क्या करता होगा बस मुझे बता दो। ये डिकोड कर लिया, इसका मतलब तुमने ह्यूमन इमोशन समझ लिया। बताओ फिर क्या, क्या करता होगा, कोई किसी में अगर नॉलेज है या कोई डिकोड कर पा रहा है कि क्या करता होगा।
वो मतलब सर वो कंफर्टेबल लाइफ ही जी रहा होगा, मतलब रील्स देखना, मतलब वो बहुत ही ज्यादा अपना टाइम वेस्ट कर रहा होगा बजाय कि अ, ज्यादा यूजफुल काम करने के।
लर्निंग स्टॉप कर रखी होगी सर उसने।
पर्पस नहीं होगा।
हम्म।
क्या क्या?
लर्निंग स्टॉप कर रखी होगी सर उसने, और लाइफ में वो एक एक जगह पे अटका हुआ है सर। वो
चलो सब, सब नहीं, अभी भी वो नहीं।
लॉन्ग टर्म विजन नहीं होगा उसका।
सबसे पहले सोचो, सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि इस बंदे को एक बिजनेस स्टार्ट करने का आइडिया कैसे आया होगा, मतलब पॉसिबल वे बताओ, पॉसिबल ऑप्शंस बताओ।
किसी को देख के सर। किसी को देख के, अपने किसी दोस्त दोस्त से सुन के सर।
किसी दूसरे को देखा होगा।
खुद का आइडिया तो हो ही नहीं सकता सर इसका।
यूट्यूब या रील से सर।
रील देखते।
हम्म रील रील देख के हाँ।
हाँ, यूट्यूब या रील से आया होगा।
चलो मान लो किस चीज का बिजनेस है इसका, फॉर एग्जांपल मान लो कि इसने ना एक फूड, फूड शॉप खोल, मतलब क्या, क्या बोलते हो, छोटा फास्ट
फास्ट फूड वाला। फास्ट फूड।
सर वो प्रॉफिट पे ज्यादा फोकस करते हैं रादर देन ब्रांडिंग।
फूड वाला है, ज़्यादातर यही होता है। चलो ठीक है, क्या, क्या बोला मैम आपने, सुना नहीं मैंने।
कि वो प्रॉफिट पे ज्यादा फोकस करते हैं रादर देन ब्रांडिंग। मतलब उनको ब्रांडिंग से कोई मतलब नहीं होता कि मेरा ब्रांड हाईलाइट हो या मेरी एक पर्टिकुलर ऑडियंस बनी रहे।
वो एक्चुअली वो मैं, वो मैं, नहीं मैं आपको बताऊं, वो प्रॉफिट पे भी फोकस नहीं करता, जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है। प्रॉफिट पे फोकस करते हैं ये बीस से तीस वाले कैटेगरी के, है ना।
हम्म।
मैं, मैं, मैं आपको बताता हूँ क्या करते हैं। ठीक है, इसने ना फास्ट फूड का मान लो, ज्यादातर ऐसे छोटे मोटे बिजनेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है, फास्ट फूड का ब्रांड स्टार्ट किया।
हम्म।
अब तो मुझे दिन के लेके, दिन के छह बजे से लेके रात तक का मुझे बता दो, ठीक है। पहली चीजें बताता हूँ, तुम मत बताना कि मैं कितना सही हूँ, ठीक है।
ठीक है। ठीक है।
अब ये नहीं कि मेरी, मेरी हर बात को मानना है, <laughs> मेरी हर बात को मानना नहीं है, है ना।
हम्म।
सबसे पहले देखना मैं कितना सही हूँ। पहले चीज ने, इसने अपना बिजनेस कैसे स्टार्ट, मतलब क्या इसके दिमाग में आया होगा। सबसे पहले इसके दिमाग में आया होगा कि हमें बिजनेस स्टार्ट करना है, ठीक है। उसने एक फूड, फास्ट फूड का उसने स्टॉल या जो भी चीज, चीज उसने लगा दिया, ठीक है।
हम्म।
जैसे उसने ये बिजनेस स्टार्ट किया होगा, जैसे उसका एटीट्यूड बदल गया होगा, वो अपने आप को सीईओ समझने लगा होगा। मैं लिख के देता हूँ, ठीक है।
हम्म।
वो, वो कभी भी ना दस बजे या नौ बजे ऑफिस नहीं ज्वाइन करेगा, वो हमेशा बारह बजे के बाद ही आएगा। पहली बात, क्यों आएगा? क्या क्या Human Psychology हिट हो रही है उसके पीछे?
वो बॉस बन गया।
वो अपने आप को बॉस समझता है, ठीक है, पहली चीज।
एटीट्यूड आ जाएगा।
तुम अगर किसी ने अगर बात काम किया ना ऐसे क्लाइंट के साथ, तो मुझे करेक्ट कर देना बीच में या रोक भी देना, और अगर सही लग रहा है तो बता देना हाँ ये ये पॉइंट सही है, ये पॉइंट कितना सही है ये बताओ,
बहुत सही है सर।
बहुत
है ना। अब जै क्या अगर नहीं गलत ही गलत ही बोल सकते हो, ठीक है।
सर हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते।
तो वो अपने आप को ना सबसे पहले उसमें बॉसी एटीट्यूड आ गया होगा, ठीक है।
हम्म।
अब जब तुम्हारे में तुमने बिजनेस तुम्हारा चला नहीं, बढ़ा नहीं, और तुम्हारे में बॉसी एटीट्यूड आ जाएगा, तो क्या करोगे?
हम्म।
सबसे पहला स्टेप तुम क्या लोगे? सबसे पहला स्टेप, दूसरा स्टेप तुम क्या करोगे? तुम लोन पे कार लोगे, जिसका सात आठ लाख रुपए के आसपास का कार होगा वो। सही बोल रहा हूँ मैं?
हम्म।
ब्रीजा उरीजा जैसे छोटे मोटे मतलब वो होता है ना, ब्रीजा नहीं, उससे नीचे वाले जो है ना, नेक्सॉन वेक्सॉन वाले, वो ले लोगे, है ना।
हम्म। सही बात है।
देख, देखा है तुमने ऐसे ऐसे लोगों के पास ऐसी कारें होती हैं,
हम्म।
Exactly sir.
यस सर, यस सर, देखा सर, आज ही देखा।
वो, वो लोन, अच्छा, वो दो तीन लाख रुपए उसने डाउन पेमेंट किया होगा, बाकी उसने सब पे ईएमआई पे चला
मटीरियलिस्टिक हो जाएंगे।
लोन।
रखा, ठीक है।
हम्म।
तो उसने अपना पहला टेंशन क्या पाला? ईएमआई, है
हम्म।
हम्म।
ना। ईएमआई का उसने पहला अपना टेंशन पाल लिया, ठीक है। बिजनेस अभी, अभी भी सेल आया नहीं, उसे जनरेट हुआ नहीं, जस्ट वो बिजनेस चला रहा है वो, ठीक है, है ना।
हम्म।
दस, दस हजार तुमको ब्रांड तुम्हारे पास वो दस हजार खर्च करने पे इसलिए तैयार हुआ है क्योंकि उसका सेल नहीं आ रहा था, समझ लो। तो कहीं नहीं उसने पढ़ा होगा कि फेसबुक पेज बनाते हैं तो सेल आता है,
हम्म।
हम्म।
ठीक है।
हम्म।
अब, अब तो, अब वो दस, दस हजार तुमको महीने में देगा तो तुम साला सेल ला के दोगे उसको, ये बताना जरा।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
तो तुम तो ऐसी एजेंसी के पास पहुंच जाओगे ना जो टाइप वन वाला मैंने बताया कि social media marketing is not, not sales वाले के पास पहुंच जाओगे, पहुंच जाओगे ना, ठीक है।
हम्म। बेकार है। हम्म।
अब उसका वो बारह ग्यारह बजे ऑफिस आता होगा, उसका सारा दिन तुम्हारे साथ लड़ाई करने में जाएगा, मैं लिख के देता हूँ, है ना। हाँ, तुमको डिजाइन भेजोगे उसको पसंद नहीं आएगा, बोलोगे ये फॉन्ट लगा दो, ये फॉन्ट कर दो, इसको दो, क्योंकि उसके पास कोई काम धंधा नहीं है, तो वो तुम्हारे काम में अपना काम निकालना स्टार्ट करेगा।
हम्म। हम्म।
समझ, समझ, समझ पा रहे हो?
हम्म।
मतलब ग-, करेक्ट भी कर सकते हो तुम मुझे, है ना। तो, तो, तो एक डिजाइन, एक डिजाइन अप्रूव करवाना उसके लिए एक काम है, काम, क्योंकि उसके बाद और कोई काम नहीं है, तो तुम्हारे, तुमसे कोऑर्डिनेट करना उसके लिए काम है।
हाँ, सही बात है। काम हो गया, हाँ। हम्म।
अब, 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 अब उसके, उसने तो कुछ पढ़ा नहीं ना, उसको कोई विजन है ना वो कुछ, कुछ है, तो उसमें, उसमें क्या दिक्कत होगा उसको कि तुम्हारे साथ वो लड़ाई करेगा, तुमको डिजाइन बना के भेजोगे। और, और इसीलिए मैं बोलता हूँ ऐसे एजेंसी के पास ना ऐसी क्लाइंट जाते मतलब आते हैं जो दिन भर उसका आदत होती है खिंची पिची गाली गलौज करने की, है ना, तुम ये डालोगे, ठीक है, आधे दिन मतलब बारह से बारह बजे से आसपास में तुमसे लड़ाई करेंगे, बाद में वो कुछ ही पोस्ट बाद हर थक हार के ना ऐसे लोग ना कैनवा पे कैनवा वाले डिजाइन को पसंद आ जाते हैं, वो बने बने टेम्पलेट होते हैं, बना के एक ही झटके में पसंद आ जाता है, ठीक है, तुम उससे बना दी।
हम्म। हम्म।
उसके बाद वाला जो उसका टाइम जाता होगा अपने वर्कर के साथ में लड़ाई करने में जाता होगा, मैं लिख के देता हूँ, है ना। जो <laughs> जो उसने फास्ट फूड में किसी ना किसी को हायर किया होगा, उसने जो चाउमीन वाउमीन बना दे, कुछ बना दे, आधा टाइम लड़ाई करने में जाएगा, है ना।
हम्म।
वो पांच मिनट बैठा क्यों है, पांच मिनट खड़ा क्यों है, यार तू फोन में क्यों लगा हुआ है, आधा उसमें लड़ाई करेगा, ठीक है। शाम होते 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 अपना सच देखा कि आज का बिजनेस कितना हुआ, भाई आज का बिजनेस इतना है, इसकी सैलरी निकल, इसने सैलरी निकल गई, उसकी सैलरी निकल गई, इसकी निकल गई।
हम्म।
शाम को जाके कुछ नहीं पढ़ेगा, कुछ नहीं करेगा, कुछ नहीं सीखेगा, शाम को जाके आराम से जो उसके दारू पिएगा, दोस्तों के साथ जाएगा या गाना लगा के अपने निकल जाएगा अपना कार पे घूमने के लिए, जो कार उसने लिया है, ठीक है।
हम्म।
और ये ये उसकी डेली लाइफ की रूटीन है, ठीक है। अब तुम ऐसे ऐसे साइकोलॉजी वाले से क्या क्या एक्सपेक्ट करते हो कि तुम्हारी क्रिएटिविटी समझेगा, तुम्हारी ये चीज समझेगी, तुम्हारी सैलरी बढ़ाएगा, क्या करते हो बताओ,
नहीं करेगा।
है ना। और, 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 और फिर तुम खुद ही रोते हो कि यार एक मेरा क्लाइंट है ना, लोगो बड़ा करवा दिया, डिजाइन लाल पीला करा दिया।
हम्म।
भाई उसका <laughs> उसका इतना ही दिमाग है, वो वही वो यही करेगा। ये बात तुमको पता होना चाहिए था कि उसको इतना दिमाग जो तुमको पता ही नहीं है, है ना।
हम्म।
तुमने तो तुमने तो सब पढ़ के आए हो कि भाई डिजाइन मतलब ये वो टाइपोग्राफी ये, उसको नहीं पता, है ना।
हम्म।
तो वो क्या करेगा वो, ये बताओ,
चेंजेस कराएगा।
है ना। रिजू तुम बताओ, सही बोल रहा हूं मैं?
सच बात है सर, काफी एक्सपीरियंस करा।
मतलब कि, कितना कितना परसेंट तुमको रेलेवेंट लग रहा है ये?
हंड्रेड परसेंट रेलेवेंट है।
हंड्रेड एंड वन परसेंट।
है ना। अच्छा अब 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 ये चीज अगर, अच्छा ये चीज अगर हमें पहले से पता होती कि यार ये बंदा है ना, इसका डेली रूटीन मैंने कैसे डिकोड कर लिया उसका डेली रूटीन, तुम क्यों नहीं कर पाई ये बताओ? क्योंकि वो ऐसे बंदे टकराते हैं यार, ऐसे बंदे टकराते हैं मार्केट में।
आपने काम किया होगा उनके साथ। हम्म।
जैसे जब घर से बाहर निकलते हो ना तो देख के पता चल जाता है कि क्या टकरा ही जाएंगे तुमको कहीं ना कहीं। और जब उसको तुम डिटेल में तुम, मैं पांच मिनट खड़े खड़े जब तुम उसको पढ़ना शुरू करोगे ना, सारा खुली किताब है वो बंदा, वो पढ़ लोगे उसको झट से, एक झटके में कि क्या क्या वो दिन भर में करता होगा, मैं लिख के देता हूँ गारंटी। और 99% टाइम है ना ऐसे बंदे ना ओबीज होते हैं, मोटे, बहुत एक्स्ट्रा फैट होता है उसके बॉडी में।
हम्म।
देखा कभी ध्यान दिया है?
हम्म।
हाँ हाँ सर, हाँ।
हाँ हाँ।
कोई कोई है जो मैं बोल रहा हूँ गलत है इसमें, है ना? उसके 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 पीछे का ये लॉजिक है कि इस रात दिन भर तो वो बॉस बन के घूमता है, शाम को निकलता है फास्ट फूड खाने के लिए रात में गाड़ी से।
हम्म।
नोएडा में जाके देखो भरे पड़े ऐसे लोग, मैं <laughs> क्या ही बताऊं, मैं हर जगह ऐसे।
ईद से मैं टकराया भी हुआ हूँ। <laughs> मतलब ऐसा ही एक बंदा मेरे को मिला भी था।
क्या क्या? अच्छा मिला तो फोटो खिंचवा लेते उसके साथ,
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है। तो ये ये हो गया। अब हम दूसरे कैटेगरी, तो अगर तुमको, अगर तुम्हारे पास कोई कम बजट लेके तुम्हारे पास आता है तो तुमने एक झटके में अब उसके बारे में पूरी पढ़ लोगे और उसको क्या डिलीवर करना ये भी तुमको पता चल जाएगा, नहीं चलेगा पता?
हम्म। चल जाएगा।
और तुम उस क्लाइंट क्लाइंट के साथ तुम लड़ाई करना पसंद करोगे या जो उसको चाहिए वो देना पसंद करोगे, ये बताओ?
वो जो चाहेगा वो दे देंगे।
देना पसंद करोगे, ठीक है। अब जो चाहिए वो उसको दे दिया तो बाद में रोना पसंद करोगे या बाद में खुश होना पसंद करोगे कि मेरा टाइम बच गया इसके चक्कर में?
खुश होना।
तो फिर रोते क्यों?
है ना। बहुत सारे लोग रोते रहते हैं, यार मेरा क्लाइंट को समझ नहीं आता, वो नहीं आता। भाई उसको नहीं आता समझ में, तुम, तुम क्या उसके दिमाग में घुस जाओगे उसको बताने के लिए?
हम्म।
ये बताओ, नहीं आता तो नहीं आता समझ में, इसमें क्या तुम उसको पढ़ाने जाओगे तुमको पढ़ा देगा, क्योंकि ऑलरेडी उसे बॉस, बॉस वाला एटीट्यूड आ चुका है, है ना।
हम्म।
और, और तुमको पैसा दे रहा है, इसका मतलब उसको लग रहा है कि मैं पूरा जायदाद तुम्हारे नाम पे लिख के दे दिया हूँ, अब इसके तो तंग करना है,
हम्म।
ठीक है। अब, अब, अब पार्ट नंबर, अब सेकंड पार्ट वाले पे आते हैं, जिस जो तुमको पच्चीस से तीस हजार रुपए एक क्लाइंट तुमको देता है डिजाइनिंग के, मतलब मंथली, उसके, उसका प्रायोरिटी क्या होगी, है ना। उ, उसका डेली लाइफ बताओ, दिन में वो क्या करता होगा ये बताओ।
ये थोड़ा लीनियंट टाइप का होता होगा। और इन लोग का से अगर पैसे दे रहे हैं तो ये लोग का रहता है कि सेल्स और इनका कुछ आए इनपुट। तो ये पहले ये लोग अपने डिजाइनर से बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं कराएंगे, लेकिन ये करेंगे कि अ, इन- ये लोग थोड़ा आपको वैल्यू देंगे कि हाँ कुछ तो है इसमें, थोड़े पढ़े लिखे टाइप के होंगे ये।
यहाँ, यहाँ, यहाँ फिर से तुम गलत हो, है ना। मैं यहाँ गलत हूँ, बताता हूँ उसकी डेली लाइफ बताता हूँ मैं
क्या?
तोड़ेंगे।
क्या होता है। और मैं जो मेरा एक्सपीरियंस है, हो सकता है कि तुम देखो, मैं इन्विटेशन है कि मैं जहाँ गलत हूँ ना रोक देना मुझे कि सर यहाँ पर गलत बोलो, ठीक है। जो मेरा एक्सपीरियंस बोलता है, मैंने बहुत सारे ऐसे क्लाइंट के साथ काम किए, देखे हैं, समझे हैं।
हम्म।
ऐसे क्लाइंट ना ओवर स्मार्ट होते हैं, ठीक है। अब बताता हूँ क्यों। वो जो चीज करना है उसको ना वो नहीं करते हैं, क्योंकि वो उसका ना ऑटो पायलट मोड पे जाना, यार तुमको तीस पैंतीस हजार रुपए मंथली दे रहा है, इसका मतलब उसका बिजनेस ना एक जगह पर स्टेबल हो चुका है, चल रहा है वो, है ना।
हम्म।
उसने यहां से यहां तो ला दिया है बिजनेस को, यहां से वहां नहीं ले जा पा रहा है, तभी तो तुमको यहाँ पे मांगा है ना, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब वो क्यों नहीं ले जा पा रहा, उसमें उसकी गलती। वो क्या करते हैं, जब वो यहां से यहां आ जाता है ना, तो अपने आप को इतना ज्यादा वो समझ लगता है कि वो ना अपने, अपने आप को डिजाइनर समझने लगता है। मैं सही बताऊं तो वो अपने बिजनेस के बारे में ना, ब्रांडिंग के बारे में पढ़ने लगते हैं ना।
हम्म।
उसको सब पता होता है कि भाई, अ, नेटफ्लिक्स का लोगो कैसा है, अ, उसका लोगो कैसा है, अमेज़न के लोगो में यूं क्यों है, सब पता है उसको, है ना।
हम्म।
वो तुमको ही पढ़ा देगा, तुम उसको कुछ बोलोगे ना तुमको ही पढ़ा देगा। तुम भी मतलब देखा कभी, मतलब ध्यान दिया कभी इसको?
हम्म। हम्म। हम्म।
बताओ, है ना। तुम उसे कोई, कोई मतलब तुम उसे कोई डिजाइन बना के भेजोगे ना तो बोलेगा नहीं, नहीं यार यहाँ पे ये फॉन्ट अच्छा नहीं लग रहा ना, वो फो-, तुमको फॉन्ट का नाम भी बताएगा वो, ऐसा नहीं कि तुम बोलेगा कि ये नहीं, तुमको फॉन्ट का नाम भी बताएगा वो, बताएगा, बताता है।
मतलब ये लोग। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
करेक्ट करेक्ट
हम्म, सही बात है।
पता है क्यों? अच्छा, इस समय तुम्हारा कोई नुकसान नहीं है, उसमें उसका नुकसान हो रहा है, तभी तो बिजनेस यहाँ रुका हुआ है ना। जब उसने यहां से यहाँ, यहां से जब उसने यहाँ जंप किया, तुम तो नहीं थे उसके साथ, नहीं थे ना यहाँ पे, तुम, हाँ, तुम यहाँ पे आए हो उसके साथ, और वो यहां से रुका हुआ है, इसका मतलब कुछ तो उसने गड़बड़ किया होगा, तो यूं नहीं गया यूं जा रहा है, कुछ तो गड़बड़ किया होगा ना उसने।
हम्म, नहीं। हम्म।
किया होगा नहीं किया होगा,
हाँ किया होगा।
ये होगा सर।
है ना? उसने गड़बड़ क्या किया पता है, उसने बिजनेस को छोड़ के ना वो ब्रांडिंग पढ़ने लग गया, ठीक है। अब उसने पढ़ते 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 उसने इतना पढ़ लिया है ना कि उसको इतना नॉलेज हो गया है कि वो तुम उसके वाइब को मैच ही नहीं कर पाओगे कहीं भी, है ना।
हम्म।
और जब तुम उसके वाइब को मैच नहीं करोगे ना, तुमसे वो मजदूरों की तरह सिर्फ और सिर्फ काम करवाएंगे और कुछ नहीं करवाएंगे। वाइब क्यों नहीं मैच करोगे? उसके पास ना छुट्टे नॉलेज बहुत सारे हैं, एक चावल में ना अलग अलग दाल है, मिर्ची है, सब कुछ है, छुट्टा नॉलेज मतलब मिक्स नॉलेज है। और तुम जो सीख के आए हो, तुमने एक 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 नीश बेस्ड बेस्ड नॉलेज सीख के आए हो, आए हो ना, कि तुमको
हम्म। हम्म।
हम्म।
पता है कि तुमको पता है कि एड कैसे बनाना, ग्राफिक कैसे बनाना, ब्रांड का काम कैसे, तुमको पता है। उसने इतने ब्रांड के बारे में पढ़ लिया ना, उसको खुद नहीं पता कि वो तुमसे चाहिए क्या उसको तुमसे, मतलब मतलब होता है ना, मतलब यही होता है ना।
हम्म।
तो उसने सब चीज ट्राई कर लिया, तो उसने खुद खुद गाइड करना ट्राई कर लिया, उसने खुद डिजाइन करे, खुद से एडिट करना ट्राई कर लिया, उसने हर चीज ट्राई कर लिया।
हम्म।
अब उसने एक मैनेजर हायर कर लिया, उसको लगता है यार ये सब करने से ना मेरा बिजनेस में लॉस है ना, वो तो ध्यान नहीं दे, दे पा रहा हूँ, तो वो एक मैनेजर उसने हायर हायर कर लिया जो तुम्हारे साथ कोऑर्डिनेट करेगा। मैनेजर घंटा पता कि ये सब क्या होता है, उसने उसको इतना पता है कि डेली एक पोस्ट जाना चाहिए, जैसे तुम्हारे लिए डिजाइन बनाना एक काम है, उसके लिए काम है कि डेली एक पोस्ट हो जाना चाहिए उसके लिए, क्योंकि उसके पास और कोई काम नहीं है, तुम्हारे से कोऑर्डिनेट करने के अलावा उसके पास कोई काम नहीं है, डेली का एक पोस्ट डालना ही उसका काम है, है ना, ये तुम्हें डलवाना ही उसका काम है, मतलब पोस्ट <laughs> वो काम है, समझ रहे हो।
हम्म। हम्म।
तो अब उसका अब अब तुम इस वाले फेज में ना, इस वाले फेज में क्या होता है कि तुम्हारे में कितना टैलेंट है, तुम क्लाइंट से कितना निकाल सकते हो, है ना। तुम उसको नई नई कहानियां बना के सुनाओ, नए नए ब्रांड का एग्जाम तुमने देखा होगा, जिसका जिसका टर्नओवर कम होता है ना, वो हमेशा काउंट, वो अपने आप को ना अमेज़न का बाप ही मानते हैं, मानते हैं ना,
हम्म।
सही।
देखा होगा मतलब बहुत सारे वो एग्जाम्पल भी तगड़ा देगा तुमको कि अरे यार मैं उसको फॉलो करता हूँ, अरे मैं तो एलन मस्क को फॉलो करता हूँ, उसके बारे में एलन मस्क को भी अपने बारे में जितना नहीं पता होगा उसको उसके बारे में उतना ज्यादा पता होता है, पता होता है ना,
<laughs>
हम्म।
सही बात है।
क्योंकि वो इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस हो चुका होता है। अब वो बिजनेस के अलावा हर चीज करता है लाइफ में। वो यहां से यहाँ इसलिए आया कि उसने बिजनेस पे ध्यान दिया था, प्रोडक्ट अच्छा किया होगा, सर्विसिंग अच्छी की होगी, नए प्रोडक्ट ढूंढ के लाया होगा, तब तो वो यहां से यहाँ क्या ना, यहाँ आने के बाद वो ब्रांडिंग पढ़ने लग गया, तो ये जो बिजनेस जो सीधे चल रही थी ना, ये इधर जाने लग गई, जाने लग गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तुम एक सोच के देखो कि अगर लाइफ में कभी तुमने ऐसे बंदे फेस किए होंगे ना, उसके पीछे का यही लॉजिक है, ठीक है,
सही सही है सर।
मतलब गलत हो तो बताओ,
हम्म।
बिल्कुल सही है सर।
है ना,
बिल्कुल सही है सर, हंड्रेड परसेंट।
है ना। वो तो जब हमें अच्छा अब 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 जब तुमको पता है कि सामने वाले को ना मेरे से ज्यादा नॉलेज है, है ना, उसने ब्रांडिंग मेरे से ना सारा, तुम्हारे पास तो और भी काम धंधा होता है, उसको कोई काम धंधा ही नहीं है, है ना। वो तो उसने अपने आप को, वो तो रात में भी तीन बजे उठ के भी ब्रांडिंग के बारे में पढ़ रहा होगा वो कि भाई आज क्या हुआ ब्रांडिंग में, न्यूज क्या है, वो पढ़ रहा होगा।
हम्म।
तो उसका इतना, इतना मिक्स्ड नॉलेज है ना, मिक्स्ड नॉलेज है ना कि तुम उससे टिक ही नहीं पाओगे उसके नॉलेज के मामले में, है ना। तुमने तो, तुमने तो ये, तुमने तो भाई शेर मारना सीखा ना, वो साला पूरे जानवर को मारना सीख लिया, किसको कैसे मारना है,
हम्म।
तुम समझ रहे हो। तो तुम, तुम जंगल में उसके आसपास टिक ही नहीं पाओगे, जाहिर सा बात है, है ना।
हम्म।
तो इस चक्कर में वो तुम्हारा कुछ नहीं होगा, तुम, तुम बस अपने, तुम, तुमने उसका नुकसान होगा क्योंकि कुछ खा नहीं पाएगा, उसको लगेगा मैं हिरन खाऊं, मैं साला बत्तख खाऊं, मैं ये खाऊं, वो, वो ऐसा करते करते दिन भर में भूखा रह जाएगा वो, क्योंकि, क्योंकि उसको सबको मारना, सब कुछ आता है उसको, थ्योरेटिकली उसको सब आता है, प्रैक्टिकली
हम्म।
हम्म, प्रैक्टिकली नहीं आता।
तुम्हें आता है, प्रैक्टिकली तुमको आता है, ठीक है।
हम्म।
तुम पे वो मानेगा नहीं क्योंकि थ्योरी वाला नॉलेज उसको इतना स्ट्रांग हो गया है कि वो तुमसे मानेगा नहीं, वो तुम्हारी बात मानेगा नहीं, है ना। तो यही, यही से क्लास होते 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 तुम खुद, तुमको लग, लगने लगता है यार ये साला कभी बोल रहा है इसको कभी फॉन्ट चेंज कर दो, कभी बोला कलर चेंज कर दो, यार ऐसे ऐसे केसेस आते हैं, वीडियो एडिट करके भेजोगे बोलेगा म्यूजिक बदल दो। <laughs> साला वीडियो एडिट म्यूजिक पे ही सिंक होता है, वो बोलेगा म्यूजिक बदल दो।
बहुत कॉमन है।
तो कॉमन है ना ये सारी चीजें, है ना।
हाँ।
तो ये, ये क्यों होता है? क्योंकि तुमने बिना समझे हुए तुमने काम करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। अब जिसको पता है कि ये बंदा साला ऐसी चेंजेस कराएगा तो म्यूजिक उसी से मांगो ना कि तो आपको क्या पसंद है, आपको रेफरेंस दो, है ना।
हम्म। हम्म।
ऐसा बात है ना कि उस, और एडिट ऐसा करो कि जिससे म्यूजिक चेंज करने के बाद में भी ना उसको कोई, उस वीडियो कोई फर्क ही नहीं पड़े।
हम्म।
तुम जाके देख लो जो मिड लेवल की कंपनी होती है ना, उसका ना बिजनेस प्रोफाइल जाके देख लो, बिजनेस जो वीडियो बनाते हैं ना कॉर्पोरेट वीडियो, उसमें म्यूजिक जाके देखो, सेम म्यूजिक मिलेगा, टेन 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 चल रहा है, है ना, हैप्पी हैप्पी म्यूजिक, हैप्पी, वो सेम म्यूजिक क्यों डाला वो?
हम्म।
उसका एडिटर पागल तो नहीं होगा कि उसने ऐसा म्यूजिक सब में डाल देता है। वो उसको पता है साले को यही पसंद आने वाला है।
हम्म।
अगर मैं कोई एक्स्ट्रा म्यूजिक में म्यूजिक के साथ वीडियो सिंक करूंगा तो ऐसा एडिट कराएगा ना कि मेरा दस दिन का मेहनत खराब हो जाएगा।
करेक्ट है सर, यही टोन डलवाता है वो कंपनी वाला।
हम्म।
वही तो बात, क्योंकि वो साहब बड़े कंपनी नहीं जो मिड लेवल, अच्छा जो उससे बड़े जो होते हैं जिसके मैंने वो उसको इस चीज से मतलब नहीं होता, वो तुम पे छोड़ देंगे, तुम एक्सपर्ट हो तुम करो। इसीलिए आ, वो उसको बस बिजनेस पे ध्यान देना है, कैसे बिजनेस जनरेट करना है और तुमको कैसे ज्यादा सैलरी देना है ना, उस पर वो फोकस करता है। आज तुम्हारी, तुमने, आज तुम्हारी, आज तुमने क्लाइंट लाया एक लाख रुपए का, उसका फोकस रहेगा कि कैसे तुमको दो लाख रुपए दे। पता है क्यों?
हम्म।
क्योंकि तुमने एक लाख कर में उसको दस लाख का सेल दे रहे हो, अगर तुमको दो लाख देंगे तो वो बीस लाख का सेल दोगे,
हम्म,
हम्म।
तो वो तुमको जितना खिलाएगा वो, वो उतना ज्यादा खाएगा, वो इस बात उसको पता है, इसलिए वो बिजनेस से फोकस कर रहा है, वो यहाँ बढ़ने के फोकस कर रहा है। और यार मुकेश, <clears throat> मुकेश अंबानी सब थोड़ा ना डिजाइनर को बोलता होगा कि ये नहीं वो कर दो, बोलता होगा
नहीं।
नहीं बोलता है।
उसको मतलब
है बताओ कोई, कोई भी तुमने बड़े ब्रांड सब देखे हैं, वो क्या डिजाइनर के साथ दिन भर बैठता होगा कि ओ यार तूने साले ये पॉइंट
हम्म।
नहीं नहीं।
लगा दिया तूने, नहीं बैठता हो ना। वो सबके लिए टीम लगा रखा है तुमने कि जो जिसमें एक्सपर्ट हो उसको काम। इसीलिए आज वो बिजनेस यहाँ से यहाँ है, इसलिए आज वो तुमको अफोर्ड भी कर, कर, कर पा रहा है, क्योंकि वो सब चीज समझ लिया।
हम्म।
और इसलिए तुम, इसलिए एजेंसी तुम उसके साथ काम कर पा रहे हो कि तुमको उसके दिमाग को पढ़ लिया तुमने कि वो कैसा है।
ठीक है। नीचे वाले में इसीलिए जो कम पैसे आते हैं वो चै चिप चै चिपिर चिपिर ज्यादा करते हैं, है ना, लड़ाई झगड़े ज्यादा होते हैं।
हम्म।